आज तो इतना टेंशन में क्यों लग रहा है यार नायक इंडिया आया है एसी इंटेलिजनसी की रिपोर्ट है कमिशनर को फोन लगा रहा हूं तो उनका फोन करेक्ट नहीं हो रहा है है यह पालिस एमेंस देखा क्या अगर अपने कमिशनर को जिन्दा देखना है तो तू मेरे भाई को लेकर आएगा वो भी अकेला है चंचो को लेकर खुमने वाला मत नहीं हूँ मैं शेर हो आरहा हूँ मेरे आद्मियों ने तेरे बारे में बहुत कुछ कहा है दिखने में ओडिनरी लेकिन पावर एक्स्टा ओडिनरी बोलता का मैं करता ज्यादा है मल्टी टैलेंज है जैसे फोन पर तुने पुलिस कहा वो इस्टाइल अच्छी लगी दाद देता हूँ तेरे पावर की और कॉन्फिडेंस की भरत मैं भी अब तक 34 मर्डर कर चुका हूँ 16 कंट्रीज की पुलिस पीछे है 113 केसेज में मैं वॉन्टिड है जिसने भी मुझे पकड़ने की कोशिश की उसे डेध सर्टिफिकेट दे दिया उन में तेरे डिपार्टमेंट के लोग भी शामिल है जो भी मुझे ढूडते आया उसे सिर्फ मेरी फोटो मिली मुझे रूबरू मिलने का मौखा सिर्फ तुझे मिला है इस इस माई ट्रैक्टर कॉर्ट, ऐसा है ये किंग नायक बिकाज, फाइनल डिसिजन मेरा था ये सब मेने कर दिखा ये सिरिफ फाइयर्स इस नोट जस्मारिकार्ड, इस आल टाइम रिकार्ड वाव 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 हिम्मत की दाद दे नही होगी इस इन मैं बनुद लेकिन तेरा कमिशनर मेरे पास है कमिशनर सर्फ तूने जब मुझे अखाड़े में बुलाया तब तेरी किसमत बदल गा शिकार करने वाले शेर को तूने बढड़े पाठी पे बुलाया मुझे एक मिनिट काफी है शिकार करने के लिए दो मिनिट काफी है चीर फाड करने के लिए और तीन मिनिट में दफना कर चल देता हूँ कर देकार को अउर्स जब करते हैं कि आ तुछ effective आप साथ लुप टुछ छब कर दो चाल हो दो हम मैं कि भुद्र हुए है, हुए्य हुए! वर्नात ते रखको मिश्टर अपकी चांटे हाथ दो बैठेगा ड्रॉब इट नहीं भरत बिटा मिरी बात सुनो पुलीस वालों को कभी क्रिमिनल के आगे सर नहीं थुकाना चाहिए भरत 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 भई पिटा बरत तुन ड्रॉप तब टरप गन भरत शूट है भरत मैंने भच बहुँऊंगा सर उस नहीड तक आज तक कोई नहीं पहुँच पाया है भरत इक तुम्ही हो जो से मात दे सकते हो इसलिए मैं चाहता होगी तुम कच भी करो लेकिन उसे मार दो डूंट लीव हिम डूंट लीव हिम बेरत डूंट लीव हिम बेरत प्लीज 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 चोड़ दो मुझे बरत प्लीज क्रिश्णा नगर इस एरिया का ये नाम पढ़ने की वज़े हैं क्रिश्णा प्रसाज्ची काफी समय से यहां के लोगों को क्षेत्र की रक्षा वविकास के लिए एक सच्चे राजनेता की जरूरत थी जो तन मन धन से जन सेवा को ही अपना सब कुछ समस्ता हो ऐसे में क्रिश्णा जी ने प्रादेशिक स्तर पर एक पार्टी का गठन कर राजनीती में प्रवेश किया लोगों के दुख तकलीफों में शामिल होकर उनकी समस्याएं सुलजाते सुलजाते क्रिश्णा प्रसाज जी, क्रिश्णा भाईया बन गए जिस समय कृष्णा प्रसाज जी ने राजनीती में कदम रखा, उस समय स्वार्थी और भ्रष्ट नेताओं की भरमार थी ऐसे में उनकी बेदाग, इमानदार छवी और उनके कुछ विश्वसनिये लोगों के सहयोग ने उनकी ताकत को दिन दूनी राज चौगनी बढ़ा दिया उन लोगों में थे नरसिमह, शिवा, रुद्रेश और सत्या कावेरी जल विवाद को सुल्जाने में कृष्णा प्रसाद जी राज्य की जनता के भीश फरिष्टा जैसे बढ़ गया उनकी इस उपलब्धी पर उन्हें बधाई देने वालों का तांता लग गया, जिनमें उनके दोस्त और दुश्मन सभी जी जन दिन मुपारक हो, अब सौ साल तक जी है, खाना खाकर जाएगा, आपकी लोग मुझे इस तरह घूर रहे हैं, लगता है मुझे कच्चा चवा जाएंगे, मैं चलता हूं भाई, अगर हम लोग गल्ती से भी यहां रुख जाते ना, तो हमारी लाशे ही यहां से जाती, देखा ना, गुरों कैसे घुर रहे थे हम लोगों को, जानते हूँ वह कौन है, टॉक्टर राज जी को चाहने वाले, घर में आए हुए महमान की पेसदी करना तो दूर, उनस का आखरी जनम दिन है, जैलम भाईया, कहीं जा रहे हैं क्या? आज भाई साथ का जनम दिन है न, जीतने के बाद उनसे मैं मिलने ही नहीं गया, जाकर उनका आशिरवाद ले लेता हूँ बस क्या भाईया, हम दो चाह दिन के लिए आप से मिलने आए हैं, और आप हैं कि तुम लोगों के साथ रहने की इच्छा मेरी भी है, लेकिन भाई साहब के आशिरवाद से ही हमारे सारे सपने पूरे होते हैं क्या भाईया आप भी? देखो बेना, जब भी कोई अच्छा काम होता है, जिससे कि जनता का भला होने वाला होता है, तो हमें नीजी स्वार्थ बस रुखना नहीं चाहिए आता हूँ बाई पापा बाई भाईया, अपने भरत को अच्छे तरह से पढ़ा कर बहुत बड़ा डॉक्टर बनाना है भाईया देखो शिवा, डॉक्टर बनने से बहतर होगा कि वो एक एमेले बनकर यहां के लोगों की सेवा करने वाला एक अच्छा इंसान बन जाए बस यही मेरा सपना है एक जमाने में मुंबई शेहर में फुटपाथ चाप गुंडा बनकर भाईगिरी शुरू करने वाला आज गैंक्स्टर बनकर उसी नायक की स्पेशल स्टोरी हमारा आज का प्रोग्राम है ट्रॉक्स, फेक करेंसी, इल्लीगल बिजनसेज यह नायक बहुत से काले धंदे करते हुए भारत की अर्थ विवस्ता को चोट पहुचाने वाला एक पप्लिक एनिमी है इस नायक की गैंग में दो लोग खास हैं उसका छोटा भाई पवलू और दूसरा है गुरू तलवार से मिस्टर, वियर दूइंग आर जॉब सिंसिरली हम उन्हें हर हाल में पकड़ के रहेंगे ओके एड़ी सर आप एक साल से बस यही बात कहते आ रहें कुछ नया कहूं क्या हम से नहीं हो पा रहा है वियर इनेफिशेंट अर्यू है पी तो सुना आपने कमिश्टर साहब का जवाब डैडी टीबी वालों ने आपको ऐसा कहा है इसलिए आपको फील हो रहा है क्या नहीं बेटा टैडी उसे कोई नहीं पकर सकता क्या आज वो दुनिया का सबसे बड़ा क्रिमिनल क्यों नहीं हो फिर भी वो कानून के सिकंजे से नहीं बच पाएगा और उसे फिनिश करने के लिए उसका बाप आ रहा है बुराई को जड़ से खत्म करने के लिए वो मिसाइल बन कर आ रहा है है घंबबबबब घंबबब धिसा अवरी 10 बबद ट्मoyहत Dobe अबबबबबबफ यद को आप आप अभले इवी में क्या देख रहा है डारेक्ट देख भाई यह पुलिस वाला है भाई गट पावर का पता चलते ही प्रोफेशन क्या है यह तोने बता दिया यहां जितने भी पुलिस वाले आई कुछ तो बिग गए और कुछ पार्सल हो गए क्या चाहिए तुमें अच्छा है बहुत चल्दी समझ गया गुरु तलवार कहा है गुरु तलवार मुंबई में ही रहता है वो सनी सुपारी के साथ है तेरी बात मैं मान लेता हूं लेकिन मैं फेराऊंगा मेरे पापा हमेशा कहा करते थे आँख वाले सिर्फ सामने देख सकते हैं लेकिन दिमाग वाले लोग चारों तरफ देख सकते हैं सर हमारा वेट करने की बचाए डाइरेक्ट अटैक करना ही बेटर रहेगा कब क्या करना है ये मुझे तुमसे नहीं सीखना है आम यो सुपीडियर ओफिसर अटैक करने के बाद भी गुरु तलवार यहां से निकल गया तो और शुड वी टेक चांसस सर मैं कनफर्म हूँ कि वो यही है कां से सुनी बात को इन्फर्मेशन कहते हैं आंखो देखी बात को कनफर्मेशन कहते हैं लेट मी गो अन कनफर्म मैशल सर आप अपके लिए क्यों जा रहे हैं वहां पर इतना कहों तना ही करो मैं रिस्क लेने व समझा ब्लड़ी इरिटेटिंग बागास को ने बेट्टू इधर किसली आया यह आवाज तो अपने सर की लग रही है ठीक है हम लोग के काम करते हैं हम दोनों उपर जातें तुम दोनों नीचे जांगो ठीक है सर मैं एक रियल स्टेट एजेंट हू सर वापटी दिखाने के मुझे जाने दीजे सर तुम यह क्या कर रहो है किस किसम के ब्रोकर हो तुम हम लोग पाजू की बिल्लिंग में तुम्हारा इंतिजार कर रहे है और तुम यहां कर इनके साथ टाइम पास कर रहे हो हूं कौने बे तू यह हमारा ब्रोकर है सर मैं इसका बायर हो है चलो जली कि तो हवाई ही उड़ गई है सीनियर सिटीजनों इसलिए तमी से बात कर रहा हूं नहीं तो ना चलो डा भारत दिस इस टूमच आइम यह सीनियर ओफिसर रेस्पेक्ट से बात करो वन्ना तुम्हारी कंप्लेंट पुलिस कमिशार से कड़ू अबे टेरी तोर्ट कि अट्री भारत पेंटेक्ट अटफिसर प्रच आ प्रच वाद प्रच वाद तर्च वाद अट इर ये प्होंगों दिते हैं यूँ कर फग्म्हाँ यूज हो जूखए अजू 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 यूज अजू इयू आप करि कर दो डिले दो साथ, आप रगा में रागा कर दोना है, अजर अजर रागा कर दाने बागा कर दोना है, आप वी अज़ कर दो लागा कर दोखएगे जह सरा है! वोल दन भरन, थैंक यू सर, उस नायक गैंग का गुरू तलवार खास आदमी है, उसके हाथ आने से हमारा काम काफी आसान हो गया है, वाट यू से, यस सर, गुद मॉनिंग, क्या हुआ, ऐसे क्यू चल रहे हो, सर, बुलेट लग गई है सर, पिछवाणे पर गोली कैसे लग सीनी छड़कत, ऐसे लोग करते हैं, वाट, जियां सर, शूट करते समें गोली कलेचा का पास से लोगा, यह जूट बोल रहा है सर, चांस मिलना चाहिए से, अपने सीनियर को जो मुमयाग लगता है, सुन ले, मुझसे कोई नहीं बस सकता, तुझे ढून के जरूर मारूंग देखा अपने सर, कुत्ते के जैसे मार दिया ऐसे, यह कुत्ता ही तो है सर, पेशेंस तो है ही नहीं सर, गुस्सम नाग पे रहता है, वो दोनों अगर नहीं रहेंगे, तो पुलिस और पोस्टमैन में कोई फरक नहीं रहेगा, यह खेल हमेशा नहीं चलता है, स्टार अच् गुरू तलवार मेरा बिजनस पार्टनर है, लेकिन वो सरकारी गवाह बन गया है, उसे पनिश्मेंट देने के लिए, मुझे ऐसा करना पड़ रहा है, कोई आप्शन नहीं है तो सुनिए अबलू, तुझे कुछ रहते हैं, तुभी कुसम ने होश्चत है भाई, कस्टेडी में अगर कहीं गुरू तलवार ने मुझ खोल दिया तो सर ये लॉक अप डेथ है, इतनी टाइट सिकेर्टी के बावजूद, उसकी हत्या कैसे हो गई, इसमें आपका क्या रियाक्शन है इस केस को हैंडल करने वाली टीम को अल्रेड़ी सस्पेंड कर दिया गया, एक नई कमीटे हम बना रहे हैं, उसकी रिपोर्ट आने के बाद हम ज़रूर एक्शन लेंगे क्या हुआ भाई, इस से पहले के गुरू तलवार मेरा नाम बताता, उसकी सांसे ही रुक गए आप से जीतने की किस महिमत है भाई, ऐसा कोई एक मिलना चाहिए याज, लगता है, उपर वाले ने ऐसे मर्द को पैदा ही नहीं किया, सिर्फ सक्सेस से सटिस्फैक्शन ही नहीं मिलता, कोई तो हो जो मुझे टक कर दे सकी, वेर इस ही सुबहें जब मैं गायत्री मंद्रे बढ़ रहा था, तब मेरी दादी मा मेरे वोइस के वाइबरेशन कैच कर रही थी, भरत तेरी लाइफ में टर्निंग पॉइंट आने वाला है, किसको पता था, ये टर्निंग पॉइंट सस्पेंड करवा देगा, ये टर्निंग पॉइं इस और जेल के चखकर काटने में टाइम वेस्ट करना, सीधा उपर की टिकेट कंफर्म करा देते हैं, अहां, नहीं, नहीं, अइसा मत करो साहब, मैं सब कुछ बताता हो, जब कुछ बताता हूं, नायक कहां रहता है, ये अममें से किसी को भी नहीं नहीं पता, उसे किसी पर अगर बब्बन शेर को वर्दी पहना कर ड्यूटी पर भेज दो तो शिकार पक्का मतलब ऑपरेशन स्पेन बबलू की गर्फ्रेंड रहती है पजेसिव इन क्वेनी अली सो अपार्टमेंट फ्लेट नंबर तैंतो त्रेस जानता हूं तुझे स्पैनिश अच्छी आती है तैंतो त्रेस मतलब कितना होता है 102 भरत 102 जानता है कि अधरीटिंग सट एक यह रटेस्ट वालकम वक्त की बात है यार हर किसी का टाइम होता है और वो टाइम मेरी दादी कुंडली देखकर बताती है यह शास्त्री तू एक काम कर एसी पी की नौकरी चोड़कर अपनी दादी के साथ मिलकर टीवी में कुंडली बताने का काम शुरू करें प्लीज मेरी दादी के बारे में तुम ऐसी बाते मत करो परफेक्ट पबलिसिटी उने मिलती ना तो मेरी दादी कहां से कहां पहुँच थी पताएं मेरे दादा की डैथ उनके बताय टाइम पर ही थी बताये कैसे मुम गिन वहाँ उनके पास बहुत पावर है यार आज आज अजमा ही लेते हैं चल अपनी दादी को फोन कर हां ठीक है लगा ता हूं है यह रॉंग नमर तो नहीं लग गया अरे मेरी दादी का कॉलर ट्यून है हां हेलो दादी क्या हुआ पेटा तेरे पोन के वाइबरेशन से मुझे लग रहा है कि तो अपने दोस्तों से जगडा कर र में तुझे बताती हूं तुझे कनड़ा तमिल देल्गू मल्यालम हिंदी कौन सी लेंग्वेज आती है हिंदुस्तानी हूं तो हिंदी में ही बूली है अरे वा तु तो देश भक्त है कॉर्पोरेटर MLA CM इसमें से तु क्या बदना चाहता है CM ओहो तु बहुत उचा सोचत है अरे दादीमा CM का मतलब चीफ मिनिस्टर नहीं common man वा राजकुमार तेरा भविशी ये कह रहा है खुश्या बहुत जल तुझे ढूंटी हुए आने वाली है तेरी जिन्दिगी में एक राजकुमारी आने वाली है राजकुमारी हां अरे सामने तो देख आरे ये लुकिंग फोर सम्मोन येस आयम ही तो वन प्रॉबश अ हलो हां जेम्स कमिंग अधवे ये मुच्छ जेम्स के वह चाहिए जेम्स का फोन आया मुच्छ तुरंच आह बहुगा ये रिंग तो भवानियार अहां साइलेंट मोड पे डाला है हम भी साथ चले क्या नह आया नहीं कम और या कना घ्या ज़िए में अव्या करते उनियार ये मिद्द उनियार इस तुर्च ज़िन यह चीनता है यह नहींद यह चले कुश शास्तरी तु कुछ भी बोल जब भी मैं तेरी दादी मा अवात करता हुना तो ऐसा लब तो याई तीवी पर सुबह सुबह कोई साधवी प्रावचन दे रही हो उन्होंने क्या कहा अरे वो लड़की दुबारा यहीं आसपास दिखी कि ऐसा का यहां यहां क्या कर रही है मेरे खाल से बबलू की गर्ल्फ्रेंड यही होगी गर्ल्फ्रेंड शास्त्री यह क्या हो रहा है यार लगता है कि दादी के पावर को यहां का टावर कैच नहीं कर पा रहा है अब तेरी तू और तेरी तादी यह पावर टावर यह सब क्या है पंक्चर हुवे टायर को मेरी काड़े में फिट करने की सोच रहा है उस लड़की को देखते ही भूड खराब कर दिया, हम्, रहने दो, आने दो, कोई ना कोई शॉपिंग मॉल में जरूर टकराएगी, तुझे कैसे पता, I'll pick it up tomorrow, या शौर, देखो, वो यहीं आ रही है, अंग्रेसी बिल्ली को डेलिकेट तरीके से डील करना होगा, अरे आ इसते बोल, वो सुन लेगी यार, चड़, इस अंग्रेसी बिल्ली को कहा हिंदी आती होगी, मुझे भी हिंदी आती है, आती है, तो क्या हुआ, काफी शॉप में आया है, काफी पीने के लिए, तुम्हें वे, तुम इतने भी खुबसूरत नहीं हो, कि तुम्हें कोई फॉलो करें, ज्यादा मत बोलो समझे, तुम जैसे लोकल रोमियो के बारे में, मैं अच्छे से जानती हूँ, लड़के होते हैं, टू टाइप वन, कोई लड़की अगर ज़रा सी खुबसूरत है, तो इस तरह का फालतू ग्रुप बनाकर लड़की के पीछे बढ़कर चीप तरीके से बिहेव करते हैं, टाइप टू, कोई लड़की अगर पसद आ गई, तो डाइरिक जाकर टेरिंग के साथ प्रपोस करते हैं, और ऐसे लड़कों को ही मैं रिस्पेक्ट देती हूँ, तुम जैसे को तो खून खोल जाता है मेरा, यह, तु समझती कहा है खुद को, मैसूर में जाओ तो मोग्री जैसी लड़की, कलकता में जाओ तो परी जैसी लड़की, मैंगलोर में जाओ तो हीरे जैसी लड़की, कोलार में जाओ तो सोने जैसी लड़की, बंबे में जाओ तो वहां बिं इस जमता है तो अधार की तो बता इसने उस लड़की का फ्लैट नंबर वान जीरो टू नो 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 तेंथा की तेंथा इसने तो टो नंबर में गरबड़ी होगी इसका मतलब वो बबलू की गल्फरेंड नहीं है शुर बिल्कुल नहीं है तुम लोग इमेडियेट उस करके आता हूं ओ माय गॉट सॉरी माम आम पिजे कहां देर हो गई हम लोग कब से वेट कर रहें चल बोट में मामी वो बोट नहीं फेरी है ओ हो दोनों इंगलीश ही है ना चल तू कितना अच्छा है ना हम हेलो चोडी है तुम इंडियन हो जी हां मेरा नाम भरत है आप पदमा दिस इस माइ स्मॉल जॉटर प्रीटि यह वेरे बिग डॉटर परिनीटी ने उन्हें डिस्टर मत कीजिए प्रीटी परिनीटी कितने क्यूट नाम रखे आपने पदमा दीदी यू कॉल पदमा दीदी अहां क्यों अच्छा नहीं लगा अहां इम सो हैपी मेरी ठोटिल में फैशन शो चल रहा है वहाँ परिनीटी अपने डिजाइन किये हुए कॉश्यूम्स प्रेजन कर रही है उसके लिए सेप्रेट मॉडल से लिए हैं क्या येस अरे आप खुद कर लेती ओहो इस उम्रु में कैसे ब्रदर खैर छोड़ी है अरे आप आंटी के अरे ड्रेस में मॉडलिंग कर सकती है और बाद बढ़िया दिखेंगी तुम यह क्या कर रहे हो गयर अप परिनिती मेरी बाद जरा ध्यान से सुनो मेरा नाम भी इसे बता दिया क्यू परिनिती क्या हुआ यह पछ नहीं एक चोट यसे मिसंडरस्टाइडिंग हो गए थी प कर रहा था तुमने उस वक्या का था मैं गुसेल और नकचड़ी लड़की हुँ ना मेरा चेहरा जली भी जैसा है और मैं क्या बिस्टेस करती हूं यह सब चाहते हो ना तुम परिनिती एक चोटी से मिसंडरस्टाइडिंग है उसे माइंड से डिलेट कर दो अपने अपने तुमने ऐसे क्यों कहा तुम्हें लगते है कि मेरी दादी ऐसे पबलिसिटी के लिए करती है पता है मुझे कितना दुख हुआ इतना दुख तो मेरे दादा के स्वर्गवास पे भी लेई वा तो यह क्या लड़कियों की तरह रो रहा है तुम तेरी दादी से ज्यादा तो तुम सब इस पर अच्छे से नजर रखना क्यों तेरी नजर पढ़नीती पर रहेगी क्या यार यह इतनी टेंशन में क्यों दीख रही है और यह बात कैसे कर रही होगी अपने फादर से कर रही होगी लगता है उसका फादर बहुत इस ट्रिक टाइप का है पढ़ाई कैसी दिन रात एक करके बहुत महनत से पढ़ रही हूँ मैंने पहले से ही परिनीती आइपेस का बोर्ट बना कर रखा है ओकी डैडी डेपनेटली वनूंगी किसे बात कर रही है तू डैडी से पता नहीं मेरा दिल बहुत घबरा रहा है तेरे पापा ने तुझा आइपेस बनान प्रशास्तरी लगता है हम लोग इसी गलत लड़की को फॉलो कर रहे है अरे जल्दी चलो उसको फॉलो करता है क्या यार शास्तरी कल मैं थी आज वो लड़की है अब कल किसके पीचे कुमोगे किसी तरह से सिचुएशन मैनेज कर लेना है मैं क्यों सिचुएशन मैनेज करूँ सच्चा ही बता देता हूं देखो मैडम तुम अलग हो वो अलग है हालात अलग है परसन अलग है परपस भी अलग है तुम्हारा पॉपस क्या है मैं अच्छी तरह से जानती हूं तुम जैसों से मुझे नफरत है लेट्स गो अरे यह क्या है शासरी हाला सुधरने की जगा बिगड क्यों रहे हैं क्या हम जो अपना काम कर रहे हैं वो गलत है गलत नहीं है भरत लेकिन कभी-कभी लाइफ में इगो से काम नहीं बनता हमें सच्चा ही बताना ही पड़ती है भरत करेक्ट हाँ मैं अभी क्लेरिफाय करके आता हूं ओके तुम मुझे इस तरह फॉलो क्यों कर रहे हो एक्स्क्यूज मी सिक्यूरची सिक्यूरची इतना तमाशा करने के जरुवत नहीं है मैं पुलिस वाला हूं एक क्रिमिनल को पकड़ने के लिए मैं इस देश में आया हूं तुम अगरी गल्फ्रेंड होगी यह सोचकर मैं तुम्हें फॉलो कर रहा था लेकिन बात में जब मुझे सच्चाई पता चली तो मुझे गलती का हैसास हुआ जाने अंजाने में मैंने तुम्हें बहुत परिशान किया लेकिन अब तो मुझे अच्छी लगती हो अगर मैं तो इतनी टेंशन में क्यों है आज मुझे प्रेजंटेशन देना है आप तक जो कॉम्पेटीशन हुए है उसमें तेरा ही डिजाइन सेलेक्ट हुआ है ना जस्ट रिलाक्स ओके है तेरा बैक का लगता है तू बाहर भूल गई है अलो कि अ मेरे इतने दिनों की सारी मेरत प्रेस्ट हो गई वरिनिती प्लीज शांत हो जाँ बापा से जूट मुलकर आयती यह से की ससाय है लड़के लड़कियों को फॉलो करते हैं तो तुम इरिटेट होती हो गालियां देती हो लेकिन उसमें भी एक अड्वांटेज रहता है यू नो सम्थिंग डिपार्टमेंट के सारे लोग मुझे लखी मानते है आल दे बेस्ट आम शोर तुम यह कॉंटेस जरूर जीतोगी भरत तुम्हें लगता है बबलू उसे मिलने आएगा वो जरूर आएगा पुलिस वालो में फोकस के साथ साथ पैशन भी होना जरूरी है अरे वो नरसीमा कहां गया अरे फोकस कर रहा हूँ बबलू की गल्फरंड के उपर जैसे तुम परिनिती के उपर कर रहे हो मेरा मजा नहीं रियल में यार इसलिए तो तुम्हारा प्यार सक्सेस हुआ है प्यार व्यार कुछ नहीं है शास्त्री लड़कियों को तो यूहीं पटा सकते हैं सेम कलर का ड्रेस पहन कराएंगी सेम स्पीच देंगी लग इचदर कहो या लव सौंग आओ तो बस ही इस फैबूलस प इस बाता है शादी के बाद सब कुछ मैंस हो जाएगा व उने कैच करने तक ही मैचिंग होती है शाधी के बाद साडी में पूरी तरह लिपट कर बस घर के अंदर पड़े रहना है तूम जोक मारे हो छोड़ो ना बोसे इसमें गाया जोक शादी के बाद उसे घर पी रहना ह समझा और वो उसके माबब को जरा भी अकल नहीं है गया शास्त्री तू उसके माँ को दिखना क्या स्माइल क्या स्टाइल टूटी-फूटी मुझ से निकलती हुए इंगलेश यार उनकी बातें सुनते ही कानों में दर शुरू हो जाता है वो सब मिला कर उसकी फैमिली के बार थैंक्स कहने आई थी but you don't deserve it तुम अंदर से कुछ और हो बाहर से कुछ और लेकिन एक बात जान लो लड़कियां भी टू ट्राइप की होती है टाइप वान जो जीप क्यारेक्टर की होती है वो तुम जैसें के पीछे गुमती रहती है टाइप टू ऐसी लड़कियों को ब शास्तरी इसने एंट्री कब मारी थी जब तुने कहा ना कि लड़की को यूँ पटा सकते हैं तब ही आ गई थी ओ वही टाइम यार इशारा नहीं कर सकता था अरे मैं इशारा कैसे करता वो मेरे सामने ही खड़ी थी हात पैर कुछ भी मार देता वो मेरे ध्यान में याया सर अरे जाने दे छोड़ यार यह टाइप टू की लड़की है इसके लिए हम वार करेंगे फिर भी यह मिले की किने इसकी कोई गारेंटी नहीं बॉड़ी एक्दम सुख्डी है चेहरा जिले भी जैसा है यह लोग बिलकुल सडी हुई तरकारी जैसे होते हैं कलर तो सेम रहता यह लगताया कनेक्शन पूरा कड़िया है हन्रेट पिसंट है यह हाई है है भारत भबलो आग्या है हाई है स्वीट हार्ट माइबी माइ डालें माइस्वीटी पाई एई क्यों बबलो इतना लेट क्यों हो गया है कहार है तू आटोग्राफ लेने के लिए ना ही तू कोई बड़ा स्टार है और ना ही में तरफ है पुलिस बढार है लेजय है लेज़ बंक अ प्लीज, टोट जूट में गूनला ए नायक हे, कौन है रहे तू? पुलेस, डिपार्टमेंट ने जब से तुछे फरार घोशित किया है तू डेंजर जोन से बाहर आगया है, ये मत समझ छोड़ोंगा नहीं तुछे जब तेरा पूरा डिपार्टमेंट मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाया तो तू अकेले क्या कर लेगा? डिपार्टमेंट को भले ही तुने खरीद लिया है लेकिन मुझे तू नहीं खरीद सकता मैं तुझे ये सोचने पे मजबूर कर दूँगा कि तू पैदा ही क्यों हुआ अभी मेरा भाई किदर है? मेरे पैरों में गिरकर अपनी जिन्दकी की भीक मांग रहा है भाई, ड़न लग रहा है भाई, सेव मी प्लीज अगर मेरे भाई को कुछ हुआ ना तो तुझे मैं जिन्दा दफन कर दूँगा दुश्मन को मैं मौत के सिवा कुछ नहीं देता तुझे मैं कहीं से भी ढूट कर मारूँगा जोर से बोल तुझे मैं कहीं से भी ढूट कर मारूँगा ट्राई करना, बेस्ट आफ लग परिनिती, वो देख भरत आ रहा है, क्या है, अब क्या सौरी कहने आये हो, नहीं, गुडबाई कहने आया हूँ, अगर मैं तुभारे स्टाइल से कहूँ, तो लड़के टू टाइप्स के होते हैं, टाइप वान, देख लिया, पसंद नहीं आई, मुस्कुरा कर आगे बढ़ टाइप टू, ऐसे लड़कों को लव मैटर समझाने में आधी लाइफ गुजर जाती है, मैं टाइप वन हूँ, आज अभी के अभी अपने माइंड से मैं तुम्हें डिलेट कर रहा हूँ, तुम भी वैसी हो, तुम भी अपने माइंड से मुझे डिलेट कर दो, चली शास् आधी मा की भविशवानी सही सा भी थोगी है, हम सब के होते हुए, मेरा बबलु मारा गया, जिसने मेरे भाई को मारा है, मुझे उसे देखना है, दिखने में कैसा है वो, दिखने में तो आडिंजरी मैं नहीं दिखता है वो, लेकिन पावर एक्स्टराओडींरी, बोलता क लेकिन लाग घुसा जादा यूज करता है ज़स सामने हो तो भी उसके करेक्टर को जज नहीं कर सकता दुश्मन की तारीफ करता है सुनो सर उसने मेरे भाई की वीकनेस का फायदा उठाया उसकी वीकनेस क्या है ये पता लगा ओके सर क्रिष्णा भाई को हमसे दूर गए 14 साल गुजर गए लेकिन उनके सपने उनके इरादे हमसे कभी दूर नहीं हुए और हम ऐसा कभी होने भी नहीं देंगे क्योंकि ये जीवत है हमारी सोच और ये बदवी और आप सब का प्यार ये सब कुछ क्रिष्णा भाई की दीव भी कि अपनी आखली साज तक कृष्णा भाई या चन्ता के लिए जीता रहने अज भी वह हमारे बीच में यह अपनी आखली सास तक आवह मारे दिलों पर बिलकुल उस्वक्ट भी वो नेता नहीं थे देवता थे देवता कभी परते नहीं कभी नहीं करते देवता थे नुस्वक्रिच्ण भाई याउ कर सबस्क्राइब कर दो अजूर भाइनुझानु अपाइनु आइनुल रहिए। ददोराइनु दोराइनु अजूराइन अपनाुटर! तुम्हारे पिताजी 14 सालों के बाद कॉमा से बाहर आये हैं ये एक चमतकार है ब्रेंड के इंटर्नल पार्ट में गहरी चोट लगने की वज़े से ऐसा हुआ था ऐसे पेशेंट को हमेशा खुशहाल और शांत वातावरन में रखने से जल्दी रिकवर होने के चांसेज रहते हैं स्ट्रेस अथ्वा सदमे वाली बात हुई तो वापस कॉमा में जा सकते हैं ये उनके जान के लिए ख़तरा है ये वर्दान है या श्राप समझ में नहीं आ रहा भाई साब को खुश रखना है और भाई साब की जान है जनता और वो समझते हैं कि जनता भी उन्हें अपनी जान समझते हैं तुम्हें भी वो एक एमेले के रूप में ही देखना चाहते थे लेकिन तुम जन्ता से बहुत दूर हो और तुम्हारे चाचा भी इस दुनिया में नहीं ये बातें अगर भाई साब को पता चल गई तो नहीं पुपाजे, बापा अभी अभी कोमा से लौट आये हैं हमारे लिए, जन्ता को देखने के आस लिए अगर चंता के प्यार के साथ हमारा भी प्यार चुट जाए तो कोई तकलिफ नहीं होगी हम्, इस मैहल के खुशियां छीन कर, इस मैहल का राज दरबार चलाने वाला मैं ही हूँ क्राइम तो मेरे लिए हाहा, हाहा हा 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 आइस्क्रीम की तरह है नोबडी केन स्क्रेच मी नहीं कहना यार इस्क्रेच मी का बतला बेख खुजली करना काश्मी का बतला बेख पकाड़ना दभींग में सुधार लेना ना यार टेक हो गया आओके करो ना मुझे सजेशन दे रहे हो है तुद निगेटिव करेक्टर चुनकर पूरा यह बोलने वाला तुकान है मैं डारेक्टर हूँ मैं हूँ पीवी बूशान इस बंगले का ओनर नो लोकेशन नो शुटिंग पैकप सर्शार दस जार रुपए ज्यादा लेलो मेरा कुछ इमान धरम है कि नहीं मुझे साइनिंग तक नहीं दिया और इसे दस जार पे जाद क्या बात है मोवन कौन है यह लड़का दिखने में हीरो लगता है ऐसका नाम भारत है शूटिंग के लिए यह लोकेशन देखने के लिए अब है डिरेक्टर लोकेशन फिक्स करता है ना यह हीरो नहीं है यह डिरेक्टर प्रडुसर सब कुछ है वो जो हमारे भूत पूरु क्या हो गया क्या चुरी सिर्फ पेमेंट यॉर अनन्भी यॉक्रण को बहुत पसंदाया प्युब्र जया है ऊपको मिला है क्या मेरी ले लिए मैं जो फिल्म बनाने चाह रहा हूं उसमें आपको जरूर मिलेगा मुझे ले लीजिए सर मुझसे जो चाहिए करवा लीजिए सार देखती जाहिए सर मैं आपको क्या से क्या बना देता हूं शहेद की तरह निचोड़ दू है किसको आपके टैलेंट कर देखते हुआ कि पर देखते हुआ है हुआ है थे पर देखते हुआ है कि दो पर दून खुआ है श्रीच को कि अवारे इस प्रूग्रमज को अधिक फूर ड़ा हुआ है thinking प्रोफेशनल लां होते हुए भी तुमने आमारा बहुत सपोर्ट किया अरे क्या तू भी ना यार मोहन पापा होश में आ गए हैं ये बात बहर किसी को पताना चले उनके अहसानों का कर्ज सुकाने का मौका मिला है ये मौका कैसे जाने दे सकता हूं कैसा कर्ज मुझे सबसे पहले जूने अर्टिस्ट का मौका उन्हों नहीं दिया था आज दो वक्की रोटी उसी बतालत खा रहा हूं ये उनी की दीवी भीग है भीग मत कहो एहसान मानते हूं यही बहुत है आप हमेशा खुश रहोगे एहसान भी करते हो और एहसान मानने भी नहीं देते हो आप भ मेरे भाई को किसने मारा ये पता लगाने के लिए तुस्से कहा था क्या कर रहा था इतने दिनों तो क्या हां चला है मुझे एडवाइस देने हां भाई गुरु तलवार के मडर के बाद डिपार्टमेंट की सीच्वेशन बहुत टाइट हो गई है कमिशनर सारी बातों को कैसे करेगा मुझे नहीं मालू इमीडियेटली वो ओफिसर कौन है और कहां मिलेगा ये मुझे जानना है चाचा सुनो ताउजी होश में आगे भाई साब हमारा भरत एमेले बन गया है हम बहुत झाल बाल जानकी, जानकी, बहन जानकी, कहा हो तुम, भाईजाग? क्या हो, भाईजाग? अच्छा, सुनो, बेटा, एक पर उससे बात करने का दिल कर रहा है, जरा उससे फोन तो लगा है, इसमें कौन से बड़ी बात है, लेकिन इस वक्त वहां रात है, तो सुबह बात कर लिजेगा उन से, अरे, लेकिन उस वक्त तो हम सोते रहेंगे ना, यह सही कह रहा है, अभी सो रहे थे क्या, सॉरी, पापा बात करना चाहते हैं, ए सत्या, कैसा है तू, बहुत फर्स ग्लास हो भईया, आप बताईए आप कैसे, अरे, मुझे क्या हो, मैं तो प्रुपर ठीक हो, अच्छा, रखता हूं भईया, ठीक है सत्या, चलो, बात तो हो गई, अच्छा, सुनो वो रुद्रेश, नर्सिम्हा, शिवा, वो लोग दिखाई नहीं दे रहे हैं, यह क्या हो रहा है, यह तो सवालों पे सवाल पूछे जा रहे हैं, आप ठीक हो जाएंगे, तो पैदल चलकर वो कशी जाएंगे, एसी उन्होंने मन्नत मंगी थी इसलिए हो वहाँ गया है, भ आइए पबा, जंता आपसे मिलना चाहती है, विस inanバर प्ला अच्छच अधिस्त तो बिल्कुल किश्क्ष्णा प्रशाद जैसा लगा रहा है POL कि अब सब कैसे हैं हम बलकुल ठीक वेया सरकार से मिलने वाल का मेरा बेटा आप लोगों तक पहुचा रहा है ना भाईया सच बात तो यह कि आपके बेटे आपसे भी अच्छे ढंक से हमारा ख्याल रख रहे हैं तुम जिसे बेटे को पाकर आज मुझे बहुत कर रहा है आँ मेरे गले लग जाओ अब यह क्या हो रहा है अरे आप हम पर इस तरह कर रहे हैं कर रहा हूं यह कौन से शुटिंग हो रही है कैमरा नहीं है यूनिट नहीं है जेनरेटर नहीं है जूनियर आटिस नहीं है जूस नहीं है मौसं भी नहीं है लड़किया नहीं है तुम मर्दों का थोब्रा देख दे वह किस तरह आपने बिग बॉफ शो देखा है यह भी उसी की तरह है बॉस का बॉस शो बॉस का बॉस शो कॉन सा कॉंसेप्ट है कृष्णाजी अगर आज जिंदा होते और उनका लड़का एमेल बन किया होता तब वो क्या फील करते और कैसे फील करते यह सब सिक्रेट कैमरे म अब देखाए दिखाए दिया तुसे कोई सिक्रेट का है क्या वह देखाओ इधर देखाओ यह सारे कैमरे क्रिश्टा जी की कैरेटर को फॉलो कर रहे हैं और उनसे जोड़े सारे कैरेटर को स्पॉर्ट की जरूत के हिसहब से कवर करते हैं अब सारी बाते समझ में आ गई लेकिन इसमें पीवी भूशन का कैरेक्टर की धर है आपको पॉजिटिव कैरेटर चाहिए या फिर नेगेटिव कैरेक्टर करके क्या करूंगा मुझे चाहिए नेगेटिव मेरे टेलेंट का फुल उप्योग होना चाहिए गुट देखते जाओ अब कल से मैं आपके अंद तो कितना खुश होंगे मैं सामने देखूंगा कहां चलिए ना बाहर चलके खुदी देख लिए उसने यह बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई ऐसे तकलीफ के समय हम आपकी मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा ए शास्तरी कौन है वो सूद खौर क्या है बोलो क्यों भाई सुद्खोर नागा सुनाये तुम हमारी जंदा को बहुत लूट रहे हो है और नहीं तो क्या मेरे पैसे वापस नहीं करेंगे तो मैं उनकी पपी लूँगा क्यों बै आवाज बहुत उची हो रही है यह डायलोग बोलकर मैं तुम्हारी सामने गि सब्चेगी समझा धंदे में धोका देने वाले मुझे बिलकुल पसंद नहीं है ऐसो को मैं सबक सिखाए बीना नहीं रहता हूं क्या सबक सिखाएगा क्या बोल उपर वाले का मिस्त्री है क्या तू बड़े जोड कमारा या इतनी जल्दी धीले मत पड़ो सही तरह से रहो तुमारे भीक पफॉर्मेंसे वो लोग लाइम लाइट में आ रहे हैं अगर ज्यादा धीले नजर आए तो तुमारा एलिमिनेशन पक्का है यह क्या तू बांडरी का शौट मारा है अगर तू है मिस्टर बांड तो मैं भी हूँ यहां का अन्ना बांड चलो अपना काम करो अगर यह है भाई तो मैं भी हूँ यह बड़े पापा तुम्हें क्या चाहिए हां ऐसे लाल्टिन की तरह मुह के अलट काके ख़़े हो हां क्या इनका प्रॉब्लम बताओ ना क्या है कल शाम होने से पहले तुने जिन जिन से ब्याज लिया है उन्हें इज़त से पैसा चलो चलो सब घर जाओ कल पैसे ले जाना चलो तेरी एक थपड़ नहीं उस लालची सुथ खोर की हालत खराब करती है यह तो कुछ भी नहीं है भाई साब असेंबली में जाकर देखिए सारे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट इनकी बहस सुनकर टेबल थप थपा कर हाँ इन्डिपेंडेंट लोग जैसे आपको भाई का सपोर्ट है ना वैसे उनका सपोर्ट इसके साथ है वह यह तो बहुत अच्छी बात है अच्छा सुनो भाई साहब की बात आए तो याद आया वह इसबक्ड कहां है वह कहां हो वह तो चले गए बात कहां जाएंगे कहां हिमाले गए गुजरे हुए यादगार पलों की शूटिंग के लिए वो तो भाई साहब का ड्रीम प्रोजेक्ट था अच्छा सुनू बैटा चलिए पापा आपको आरांगी जो होते हैं जाए अंदर जाए ठीक बैटा जाए आप जरा अपनी जुबान प मोहन उसने मेरे गाल पर थपन मारा ना अब मैं उसे कहां कहां थपन मारता हूं देखता जा मैंने सब कुछ सोच लिया है क्या करेंगे आप इस पूरे लोकेशन पर उसे शूटिंग करने दिया ना मुझे डबल पेमेंट देगा तो शूटिंग होगी नहीं तो पैक अप कर सब्सक्राइब नहीं भरत उसका परफॉमंस उस रेंज का है ही नहीं तुछे एक बात पता नहीं है जब मैंने उन्हें चाटा मा रहा था तब उनके चहरे की रियाक्शन देखकर हमारे बॉस के बॉस का प्रोडूसर वी रवी चंद्रान भी फुली फ्लाइड हो चुका थ लिए खाला है तो है अरहे मैंने कया लूकेशन दी आ हम वैसे अर्टिंग के लिए पागल है इस तो प्रोड क्रोड़ा में था का सिप्ति करहां क्रूब मैं क्रेंग ने का डिकांधर वो क्या है ना हमारा इंडिरेक्टर है वो यह प्धान का किनसल कर रहा है क्या हॉं चु नहीं मिल रहे हैं तो और इनल दे दो हमारे पास कहा है इतना पैसा इस वक्त तो मेरे पास है सर पैसे देकर एक्ट करने वाले आप पहले अक्टर हों क्या मतलब मतलब आपका पफॉमंस तो ही लेकिन आपको कोपरेशन भी बहुत अच्छा है तब ही तो मैं हूं पात्म भीव ेशन से इप्रेश उजtałेंगे फिर दो करोट मेरे आविए जाएंगे आप मेरे दूंगा अब मैंने दूंगा सथा लो नें पैसे देना तुम्हे रोप क्यों दिया मैंने दूंगा मेला मोड़न नहीं है समझ में आया तुझे यह का सर मुझे क्यों मारा मेरा दिल किया मालने का तो मारा है आपने गाल पिचाटा खाके बहुत अच्छा किया है इससे रेवी चिंद्राइंच सर बहुत इंप्रेस हो गए तो चूप रहा है ना तुझे सोड़ा पिलाओंगा चलो काम शुरू करो क्षिख खड़े मेरा तो दुकी रहे आप क्यो अपने लुख रहे है आप पैर दुख वाह रहा है आप बैठ जाए ने सोड़ मैं बाद रहा हो हुआ है आव्यज आव आश आप पैसे लेकर जाहिए कर जा आए आइक पर मिशन देतो आपके पिताजी से आशिरवाद ले अच्छी हुई ऐसी लिए कि नो हो अच्छ एशु लिए रावी जन्द्रान सर का फोकस पेरे उपर एदो करोड का मिनर में हूँ है भरत इसी अभी पी समझ भी नहीं नहीं आया दो चार और शार अरा किया बहुत था मैं उस बुटे को बहुत तुम क्यों भार रहे हो क्यारक्टर मैं भी फुली इंवाल हो गया था लेकिन गेम्स रूल को फॉलो करने चाहिए ने सर माइक में रिलेक्स रिलेक्स बोला जा रहा था गलती मेरी नहीं है तो फुल्ली इंस्पायर हो गया हूं से आपके मुकाबले मेरी पॉफॉमेंस अच्छी है यही यही गलती की तुमने किसी भी इंसान को हमें अच्छे एक् अच्छे जब हमारी तारीफ करें तो बात बनती है यह बात है यह थीक है अपने चेंज होकर अपने हाथों से पैसा दिये वह चेंज हो जाएंगे तो वापस लोटा देंगे ओ मतला मेरे डिवां से काम नहीं चलेगा सिक्वेशन के डिवांड पर चलना होगा एक्जाक्ट हाई मैं हो पीवी वूशन पूरा राम पाज में वी वूशन अगर आपको मेरी परफोर्मेंस अची लगी तो बॉस का बॉस टाइप कीजिए एक स्पेस छोड़िए पीवी यह टाइप कीजिए डबल फाइप ट्रिपल फाइपर बॉट कीजिए प्लीज पुलिस ने नायक के कई एट्टो पर जापा मारी करके ड्रक्स हथियार और कैश परामत किया है वेरी सून वी अर्रेस्ट हम और दिमॉलिश नायक केंडम जिसने मेरे भाई को मारा है उसे में और जिंदा नहीं रहने दूंगा खतम कर दूंगा उसे बले ही वो कितना भी ताकतवर हो कान है कान है कान है वो तुम सब की मैनत की होज़े से आज हम गुरू तलवार को रेस्ट कर पाएं बट पुलिस कस्टडी में ही मार दिया गया उसे इसलिए हम सब को सस्पेंड किया गया वागे का काम हम संभाल लेंगे इस केस को हैंडल करने वाली टीम को अल्रेडी सेस्पेंड कर दिया गया कि ऑपरेशन स्पेंड कि डॉक्टर ने कहा है कि दू तिन घंटे में होश आ जाएगा कैर यह चोड़ उस नायक से बबलू को मार दिया ऐसा क्यों कहा तुम नायक का सारा ओपरेशन इसे पता है यह अभी जिन्दा है यह हमारे कभजे में है यह उसे पता चलेगा तो वो इसे मार आलेगा है तुम्हारा नेटवक साउथ में नहीं यह आई साउथ है एपर भी मैंने नौर्ध के बारे में क्यू काये जानते हो क्यूंकि हमारे डिडल्स के बारे में मेरे भाइ के अलावा सिर्फ मुझा हीotha ये बात अगर भारा इसका मतलब मैं मरा नहीं सिंदा हूँ और ये भाई को पता चल गया है एक बार वोई हाँ आ जाए तुम में से कोई नहीं पचने वाला तेरी इन थमकियों से मैं डर जाओंगा ऐसा तू समझ रहा है क्या क्या रहा है धान सौश के पारे में इन अपर्मेशन देरा था इसलिए सोचा ये बात फोन करके कमिश्णर है पना में करूं गटार ग्या sr कॉल मैं करूंगा ताक्रा इंगा च्याश चांनोड मैं know everything कुम है कुम छे सीफ दाती है अ यह की अजन सेगार, आप में नैठ नहीं मुझा कि खुल सर्थ भी यस इस कुम कील को सथने हम आप जैंगे और पार भाग भूई में ढेन नेट वह सहुना case मे ब Дरा का है ए जहाधा है अभी तो कहा था कि यह प्रोटोकॉल है सर, वल दन भरत, थैंक यू सर, अगर यहां के सारे गुंडों के हम डिटेल स्टडी करेंगे, तो नायक के टच में कोई ना कोई तो ज़रूर मिलेगा, फेंटास्टिक, आई नो और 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 पावरफुल, जहां गोली लगे थी, वहां अभी पी दर्द हो रहा है कैसर, हो ना हो, तुम तो खुश हो ना, ओ शेट, उसमें भी तकलीफ है, मेरी बेटी का इस समय साया है, मंजुनात मंदिर के पास मेरा इंटजार कर रही है, इतनी सी बात, छोड़िया ना, नो प्रॉब्लम, अचा सर, ये बताए, आपकी बेटी करती क्या है, नेक्स्ट येर, उसकी शादी करवानी, यसे लड़का ढूंड रहा हूँ, मेरा पुछा हुआ सवाल कुछ और है, और आप जवाब कुछ और दे रहे हैं, छोड़िये सर, मैं समझ गया, मेरी गल्फरिंड है सर, इसमें हसने की क्या बात है सर, ये वही बात हुई, बाप इज़त की सोचने लगा, तो बेटी बिना बताए परार हो गई, ऐसा पंडित कह रहे है, क्यों गुशा आ गया क्या तुझे, नहीं सर, टेमपल आ गया, बेटी परिनिती, आ जाओ, डाडी, प्रसार, लाओ, तुम भी ले दो यार, यह मेरे सबॉर्डिनेट आपेसर है भरत, मेरी बेटी परिनिती, मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, क्या नहीं किया था, नहीं मतलब आपकी लड़की कितनी संसकारी है, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है, उसके लिए सही परवरिश होना जरूरी है, तेरी बेटी अभी-अभी IPS की ट्रेनिंग लेकर आई है, तेरी गर्फ्रेंड की तरह बाप को चीट करके, पाशन डेजाइन करने वाली मेरी नहीं है, तैडी, किसी और के मामले में हम क्यों पढ़ें? यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ, जो अपने माबाप को धोखा दे सकती है, वो कल अपने पती को भी देगी रहा, ऐसा भी होता है कैसर, तुम गाड़ी रुकोगे जरा, किसलिए बेटा, घर आगया और क्यों? तुम पहली बार घर पे आया हो, आओ, कॉफी पीके जाओ, परिनीती, जरा रुको, मेरे साथ बैठो तुम अभी, मुझे तुम से कुछ बाते करनी है, सुनो जी, मुझे अभी सूपर मार्केट जाना था, तो फिर गई क्यों नहीं, बिल्ली नरास्ता काट दिया गया, नहीं, जी, मैं तो आप से पूछ कर ही जाने वाली थी, क्यों, देखा ना तुमने, मंगल सूत्र बांदेवे ताइस साल हो गया, आज भी से जुका हुआ है, अच्छा, नमस्ते मैंड़, आज भी, पती के धर्शन को भगवान का धर्शन समझती है, तेरी सास की तरह नहीं जो स्टाइल मार के विदेशी कपड़ों में घुंगती हो, हाई, डैडी, हाई, मेरी चोटी बेटी, आप सब को देख के ऐसा लग रहा है, कि मेरी गल्फरेंट को भी आपके फैमिली में ही रहना था, इतने सारे डिसिप्लीन अगर उसे मिलते, तो वो भी बहुत अच्छी होती, सही का, उसका बाप अगर सही होता, तो पूरी फैमिली सही होती, खैर जिम्मेदार इंसान होगा, स्टॉप इड़ी, भरत, दिस टू मच, क्या हुआ बैटा, कोई इस तरह मेरी बुराई करे, मैं इस हैं नहीं कर सकती जारी, मतलब, स्पेन में जो मुझे मिली थी, वो आपकी फैमिली, क्या, जी हाँ सर, जैसा आपने कहा, सारी गलती उसके बाप की है, मतलब आपकी है, फैशन डिजाइन के कॉंपेटिशन में, हंड्रेट कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, उसमें फर्स्ट आने का टैलेंट आपकी बेटी में है, जिसे आपने नहीं पहचाना, यह आपकी गलती है, बट आँटी ने ऐसा ना करते हुए, उसका सपोर्ट किया, अपना सपना आपसे बताने की हिम्मत ना करने वाली आपकी बेटी, आज आपको इसलिए बता रही है, क्योंकि आपसे वो बहुत प्यार करती है, यह सारी बाते आपके सामने लाने के लिए, मैंने जरा सी एक्टिंग की थी, I'm sorry, sir. Will you please wait outside for a minute? Sure, sir. Sorry, Daddy, मैं… सब समझ गया. मैंने सोचा था कि, कठोर होके तुम्हें डिसिप्लिन के साथ बालूं, लेकिन, मेरी डिसिप्लिन तुम्हें यह सब सिखारी इसका मतलब, मुझे खुद को अपने में बदलाव लाना होगा. आज के बाद जिसकी जो मर्जी है, वो करो, लेकिन मुझे बता के करो, किसी तीसरे के मुझे नहीं सुनना मुझे. Sir. चलो, चले. बहन, जानकी, तुसी, चक्रपाणी, चक्रपाणी कहा हो? आ रहे हैं, बहन, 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 क्या हुआ, बताता हूँ, बहले बैठ जाओ, आज तारीख क्या है? अपरिल की चोबिस तारीख है, मतलब भाई साहब का जनम दिन है, बड़ दे, आगे हमारे भाई साहब, आज सारे चैनल्स वाले, सिर्फ भाई साहब के बारे में ही बताएंगे, और गाना भी दिखाएंगे, और उनकी स्पीच भी दिखाएंगे, मैं उनका फैन हो, मुझे नहीं पता क्या, हाँ? जब उनकी घार वाले और चाहने वाले उल्हे शद्धान्चली देते हुए दिखाए देंगे, तो ये पता नहीं चलेगा? आओ बेटा, मैं जाओ, पूरे देश की जनता भाई साब को चाहती है, मेरे देशवासियों और मेरे चाहनेवादों, मेरे परिजनों और मेरे देश की प्यारे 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 बच्चों, अरे, अरे, आजकल ऐसे इनसान कहा है, आजकल तो सबको सिर्फ पैसा ही दिखता है, मुझे अपनी जिन्दगी में सही राह नहीं दिख रही थी, उस वक्त मुझे ये, ये फिल्म जगत वालों ने सही राह दिखाई, इसमें कई लोगों का सही होग है, कई लोगों का प्यार है, और लोगों के दुआ है, आज मेरे जनम दिन के आउसर पर, ये चन्द समू और इन सब का प्यार, इनका इसने, इनके आभार के लिए मेरे पास रोफास नहीं है, मेरी जन्म भूमी यही है, मेरी कर्म भूमी यही है आपने जो मुझे प्यार दिया, उसका मैं रूड़ी रहोगा मेरा वादा है कि अंतिम सांस तक मैं कला की सेवा करता रहोगा क्यों दुखी हो रहे हो बेटा जिस तरह माबाब बच्चे की परवरिश करते है उसी तरह तुम अपने पिता की देख भाल कर रहे हो तुझ जैसे बेटे को पाने के लिए हमारे भाईया ने बहुत पुर्ण किये होंगे बहुत से बच्चे अपना फर्ज निभा नहीं पाते हैं लेकिन तु वो फर्ज अच्छी तरह से निभा रहे है अज तु इतना टेंशन में क्यों लग रहा है यार नायक इंडिया आया है एसी इंटेलीजनसी की रिपोर्ट है कमिशनर को फोन लगा रहा हूं तो उनका फोन करेक्ट नहीं हो रहा है हेलो यह पुलिस एमेमस देखा क्या अगर अपने कमिशनर को जिन्दा देखना है तो तु मेरे भाई को लेकर आएगा वो भी अकेला जंचो को लेकर खुमने वाला मत नहीं हूँ, मैं शेर हो, आ रहा हूँ मेरे आद्मियों ने तेरे बारे में बहुत कुछ कहा है, दिखने में आउडिनरी, लेकिन पावर एक्स्टा आउडिनरी, बोलता का मैं करता ज्यादा है, मल्टी टैलेंट है जैसे फोन पर तुने पुलिस कहा वो इस्टाइल अच्छी लगी, दाद देता हूँ तेरे पावर की और कॉन्फिडेंस की भरत मैं भी अब तक 34 मुर्डर कर चुका हूँ, 16 कंट्रीज की पुलिस पीछे है 113 केसेज में मैं वान्टिड है जिसने भी मुझे पकड़ने की कोशिश की, उसे डेथ सर्टिफिकेट दे दिया उन में तेरे डिपार्टमेंट के लोग भी शामिल है जो भी मुझे ढूडते आया, उसे सिर्फ मेरी फोटो मिली मुझे रूबरू मिलने का मौखा सिर्फ तुझे मिला है इसा है ये किंग नायक ये नायक मैं यहां आया हूँ तेरे भाई को यहां छोड कर जाने के लिए नहीं तुझे खसिट तेवे ले जाने के लिए मैं जब खाकी पहनता हूँ तो सारे गुंटे अपना रास्ता बदल देते और जो सुधरना नहीं चाहते वो दुनिया छोड़ देते अंटी टेरिरिजम स्कॉट में जब मैं था तब 26 लोग थे और जब एंटी रावडिजम स्कॉट में था तब 43 लोग थे जब अंडर्गवर ऑपरेशन में था तब कोई हिसाब नहीं था विकार्व फाइनल डिसिजिएन मेरा था ये सब मैंने कर दिखा एसरिफ 5 यह इस नोट जस्मारेकर्ड इस आल टाइम रिकार्ड वाव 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 हिमत की दाद दे नहीं होगी इस इन माप बलद लेकिन तेरा कमिशनर मेरे पास है कमिशनर सर कमिशनर सर तूने जब मुझे अखाडे में बुलाया तब तेरी किसमत बदल गा शिकार करने वाले शेर को तूने बढड़े पाठी पे बुलाया मुझे एक मिनिट काफी है शिकार करने के लिए दो मिनिट काफी है चीर फाड करने के लिए और तीन मिनिट में दफना कर चल देता हूँ उफ पर घिड़ेता दो कि बल्वार्णी ए स्ब्रेशी है भरत, टाप तकंद, वर्ना तेरा कमिश्टर अपकी चांटे हाथ भएठेगा, ट्रावेट, नहीं, भरत, बिटा, मेरी बात सुनो, पलीस वालो को कभी, क्रिमिनल के आगे सर नहीं दुकाना चाहिए, भरत, भरत, भरी भिटा, भरत, क्रिमिनु दो, भरत, सुट मैं, भरत, बढ़तो दो, भरत, कि ए तरहमाँ, भरत, अजब दो कोयाasďको कुए नहीं पहुंचपाया है, भरत, कि तुम ही हो, जो उसे मात दे सकते हो, इसलिए, मैं चाहता होगी, तुम कच भी करो लेकिन उसे मार दो, don't leave him, don't leave him, Berat. करे करेंग। करेंग। करेंभ। करेंग। करेंभी बहुद्ग बढ। मार ठाल के अड़ से इज एकोस को नियनुली, लुख ओगू, वगॉ, बार से, एकछार से. वहाँ. वहाँ. अप लूख, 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 लुख, लो जदायो! कर दो कर दो है सुन अब अपना यह सड़ावा रेडियो बंद कर दे कूल इतना गरम मत हो यह किंग की तरह जीने वाले को विखारी के जैसे बटकनी के लिए मजबूर कर दिया सब कुछ खतम कर दिया यह भी नहीं पता कि मेरा भाई कहा है शुकर है कि आप वहां से जिन्दा आ गए एक ब चैंकी ब्रेंड बजाकर चला जाता है मेरे हिसाब से बॉस उससे पंगा नहीं लेना चाहिए लो चाय पीलो अगर यह नहीं रहेगा तो हमें जंगल से बाहर निकलने का रास्ता कौन बताएगा किसी ने सची कहा है कि बुरे वक्त में जिसे अपने घर में पना दो वहीं उ में बुरा नहीं लगा कूल बॉस कूल मेरा नाम सुनते ही लोग धर धर कापते थे और आज ऐसे नायलाइकों के मूझ से कूल सुनना पड़ रहा है कलीम तू कैसे करेगा मुझे नहीं पता लेकिन वो चाहिए मुझे जीजा जी आप जानता है ये कौन है कृष्णा भाई साब का बेटा भरत मुझे माफ कर दे बेटा मैंने तुमारे साथ दोखा किया मेरे पापा को भगवान मानने वाले आप उस नायक को कैसे भगवान मानने लग गए बताता हूं ये मेरा एकलोता सारा था कल तक ये बिल्कुल ठीक था नायक के आद्मिरे से मार दिया साब भाईया इसकी मौत के वजह है डुब्लिकेट नोट नायक का पार्टनर इससे नकली नोटों का धंदा करवाता था सब को जला कर रख कर दो ए सुना लोगों को बरबाद नहीं आभाद करना सिखो आज तेरे कारण एक इंसान की जान चली गई सुधर जातुम अभी तो सिर्फ मैंने तेरा एक अड़ा जलाया है कल तुझे ही जिन्दा जला दूंगा जहां तक सूरज की किरणे पहुंसती है वहां तक मेरा बिजनस है तुम्हें कितना चाहिए जैसा तुम समझते हो वैसे हमारे किष्णा भाई करप्ट पॉलिटीशन नहीं है लीडर मास लीडर और मैं हूँ बॉस नोट फेंक कर अपना काम निकालने वाले को कहते हैं बॉस और मजदूरों की सेवा करके उसका साथ देने वाले को लीडर तुम्हें माफिया के बारे में नहीं पता है सुनो घर आये हुए इंसान को मेहमान समझ कर इस्जत देना हमारी शराफत है सुधर जाओ नहीं तो खत्म कर दूँगा क्या कर रहा है क्या हुआ तुझे भाई लेक्षन का टाइम है ना इसलिए ठीक से सो नहीं पा रहा हूं ठीक है जड़ा गाड़ी को साइट में लगाओ ठीक है भाई कि अ घं़ णवे बहा हुआ के जगर गई सध्या तुम युण कोले करज़ות MAL toutes पाई टुखू ञिये वल लोग, लोगँर। आस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद मुझे पता चला कि भाया और सत्या इस दुनिया में नहीं रहे फिर मैं घर आया तब पता चला कि घर भी बिग चुका है और फिर मैं कृष्णा भाया की मौत का बदला लेने के लिए वहां से निकल पड़ा हमारे रास्ते का काटा क कृष्णा भाय की काणी खत्म हो गई हमें पुलिस का सपोर्ट है यहाल में मिली रहा है अब हमें पॉलिटिकल सपोर्ट देने के लिए हमारा नरसिम्म्म है पर कोई प्रब्लम नहीं है जंता यह मानती है मैं चला कि अपने भाई को छोड़ाने के लिए नायक इंडिया आ रहा है और जैसे ही मुझे ये पता चला कि नायक इंडिया आ रहा है मैं उसे खत्म करने के लिए निकल पड़ा लेकिन फिर भी वह बच गया तब मैंने सुचा उसके भाई को अपने कबजे में लेकर उसे शिवा भाई तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि कृष्णा भाई जिन्दा है सही सलामत है सच जैसे ही तुमने फोन किया तुरंत ही हम एक्सिडेंट की जिगे पर पहुँच गये और आसपास के गाउमालों की मदद से कृष्णा भाईया को हॉस्पिटल ले जाकर उनक चुमसे ये बात छुपाई। शिवा बहिया कैसा है तू मैं बिल्कुल ठीक हूं बहिया आप कैसे हैं बहिया मैं भी ठीक हूँ, शिवा, रुद्रेश और नर्सिम्ह कहा है, बुलोब काशी रामेश्वरम तिर्थी आत्रा पर गये हैं, मैं उन्हें रोग नहीं पाया भीया, आपको देखने के लिए दिल बहुत तड़प रहा था, तुम लोगों की खुशी में ही मेरी खुशी है, हमार जिम्मेदार है तुम्हारे पिता जी की इस हालत के लिए, उसे जिन्दा नहीं छोड़ना है भरात, नहीं छोड़ूँगा, पापा को उन्होंने जितनी चोड़ पहुचाई है, उसे कहीं स्यादा चोड़ में उन्हें पहुचाऊँगा, मेरे दिल में चलने वाली बदली क याग उनके खून से ही बुचेगी, यह है नरसिमा, कैबिनेट मिनिस्टर, तुम्हारे पिता जी का फॉलोवर रहा है, और शाद इसी वज़े से जनता इसे आज भी बोर्ट दे रही है, यह है रुद्रेश यानी रुद्रा, इसके उपर 13 मर्डर केसे हैं, और यह है मलेश बिजनस्मेन, कोई भी लेंदेन हो, यह तीनों बराबर के पार्टनर्स हैं, और यह दोनों इसके लड़के हैं, रामू और सोमू, और यह लड़कियों का दीवाना है, इसके गले में एक मशीन फिट है, उसके सहरे यह बोल पाता है, यह सभी लोग बहुत ही पावफुल है और इसी वज़े से अब तक बचते आए हैं, कुछ दिन हमें सारे रूल्स भूलकर इन पर काम करना होगा, भरत, एट एनी कॉस्ट, वी शुड़ नॉट मिस नायक, और यही तुमारा इस देश के लिए सच्चा तोहफा होगा, थैंक यू सर, नॉमल तरीके से उसकी एक्ट अबर्टमेंट चेंज कर दिया, सर, कहां सर, ट्रैफिक में, यह तो एफ्रिकन चिंपांसी जैसा लग रहा है, यह कंगला गाउं का मनशाराम का बेटा है, और नाम बिहारी लाल है, शॉर्ट एंड सुट में इसे बिहंगी कहते है, बिलकुल सही नाम है, कर्सदारों से सपना आज भी स्ट्रॉंग है भरत, इस वेटिंग फो दी ऑपरचिनीटी, हमारा पहला टार्गेट होगा, मिस्टर बिहंगी, आटे को अच्छे से गुंद कर, अपने हाथों से चपाती बनाकर, प्लेट सहीत खा जाने वाला, यह चीव चंद्र चूड नात, कट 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 बोलोगे, तो कुछ नहीं होगा, चपपल की बारिश होगी, साइट प्लीज साइट, एक्शन, आटे को गुंद कर, हाथों से शेपाती बनाकर, प्लेट सहीत खाने वाला, यह चीव चंद्र चूड नात, कट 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 कट, यह क्या है, इस तरह डायलोग बोलोगे तो लो आटे को गूंद कर, हाथ से चपाती बनाकर, प्लेट के साथ खा जाने वाला, यह है चंद्र चूडा नात, इसके साथ थाली धूने का काम करो, टैनेंट इप्रूव हो जाएगा, सर, आप ही हैं हमारे फिल्म के हीरो, सर, सर, मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला, इस ल तो मैं सच में इंप्रेस हो गया, वैसे अक्टिंग में आपको इंटरेस्ट तो है ना, आज से नहीं पैदा होने के पहले से ही मुझे एक्टिंग में इंटरेस्ट है, वेरी गुड़ सर, I am so happy, क्यों मेरा डालाग सुनने के बाद क्या, ने, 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 आपको एक डाल से आप इतने ही इमोशनल हो गया है, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे अंदर कितना टेलेंट भरा है, आप चक्रा जाएंगे, आप गिर जाएंगे, सच कह रहा हूँ सर, दिखाओ सर, दिखाओ, तयार हो जाईए सर, पुलिस एक शब्द नहीं, बलकि एक जॉला चिन्टा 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 चिन् अभी दिखाता हूँ, दिखाता हूँ, ये देख, देखा तुमने इन्होंने कुछ नहीं बोला, ये है हमारे कांधी का देश, हमारी इस देश में शांती, सवहार्द, संस्कृति, सब कुछ है, यहां तक ये अगर उनके दूसरे गाल पे ठपड मारो, तो भी कुछ नहीं बो के बजाए हमारा अत्मान कर रहा है, बोर्क, हर सही गलत निर्डे लेने का अधिकार सिर्फ मुझे है, तुझे नहीं, वाँ, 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 क्या एक्टिंग करते हैं, आप बाहत है, आप कमाल के एक्टर, देखो, देखो, लास्ट है ना, यहां, विटकुल शिवराश कु इतने दिरों तो कब गहां थे, सर, अभी तक तो पर्दे के पीछे था, सर, आप लोग के दुआ रही तो पर्दे के आगे आजाओंगा, अगर मैं कोई फिल्म स्टार्ट करूंगा, तो उस फिल्म के हीरो आप ही होगी, तुम्हारा स्क्रीन मेम होगा, बिहांगी किड्नी, किड्नी, क्यों, जॉनी लिवर नहीं है क्या, फेमस अक्टर, उनके लिए लिवर टाइटल कितना फायदा दे रहा है, तो किड्नी से मुझे फायदा होगा सा, लेकर प्रडूचर ये प्रिजेक करने को तयार ही नहीं है, यही तो प्रॉब्लम है, नए हीरो को लेकर फिल्म स्टार्ट करने पर कोई साथ ही नहीं देता, पुराने चेहरों के पीछे कब तक भागते रहेंगे, आप इसकी टेंशन क्यों ले रहें, आप इरादा कर लिजे, फिल्म के लिए प्रडूचर हमें मिल जाएगा, कैसे, आपके मामा वो बैंको बदरीनाथ उनको अपनी वल् समझो आपकी प्राब्लम सौल, फटाफट कमिशन बताओ, सर एक परसेंट भी होगा तो चार करोड बनते हैं, फिर वही चिंदी बात, टेक टू परसेंट, सिरिमा में ग्रैंजर होना चाहिए, ग्रैंजर, सर यह सही नहीं लग रहा है, उस कमीने ने कितने की गर्दन मरोड पैसे मठो ने पता है, मुझे पता है, मुझे यह इमांदारी की फिलिंग छोड़, बस तू फ्रेमिंग की तरफ ध्यान दे, ठीक है भी हंगी, बिहंगी किद्नी, भी हंगी किद्नी की, कहा हो, अई जी, इतना लेट, इतना लेट, अने तवाज़ागी, बढ़ाईगी, ब मैं अपनी बेटी की हिवदत देखकर तुमारे सारे जुल्म को सह रहा हूं, लेकिन याद रखो, भगवान टुम्बे एक ना एक दिन सजा से दूर देगा, अगा, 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 मुझे पता है, हालो कौन है, सुनो, मैं रवी चंदरन बोल रहा हूं सौद आगा, अगा, गा, अगा, अगा, आप कैसे हैं सार, आज मैंने तुमारे रियल्टी शो की सीडी देखी, यौर अन्बिलीविबल एक्टर, वा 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 वत, वक्रिश्णा परसाद रियल्टी शो में तुमारे टैलेंट को कट, नहीं किया जाएगा, ऐस जो भी लेजी है आप उसे क्रेजी बना देते हैं अच्छा मैं एक नया रियालिटी शोव प्रोड्यूस करने जा रहा हूं विद फ्रेश कॉंसेप्ट क्या आप उसमें एक्टिंग करना चाहेंगे उसमें प्राइस की गैरंटी है थैंक्यू सर्थ कुछी दिर मेरी नमस्ते आओ आओ बैठो बैठो वट्सार रियालिटी शोव नियू कॉंसेट है हमारे यहां पाँचने से बले आपको कैसे पता चला रवी चंदरन जी का फोन आया था कि आपको रवी चंदरन जी किये थे क्रेटिवाई वले करते रहते हैं वाला जी वाले भी करते रहते ह हालो नीचे आईये और नीचे आप पूरी तरह से नीचे नहीं आए आपका सिर्फ नाम है बैंकोक बद्रीना कोई मसाज वसाज नहीं है बहुत रीचे क्या हद से ज्यादा रीचे हैं केरेक्टर में बहुत सारे शेड्स हैं इसके अलाबा इस शो में रियल केरेक्टर पर काम करना होगा फॉर एक्जांपल मिनिस्टर नर्सी माची अभी को रोड में कमीशन पानी में कमीशन बिजली में कमीशन सत्यानाशु उसका जो भी मिलता है निगल जाता है इस शो में उसका नाम भी मतले ना मेरी हवेली का 2 करोड रूपे प्राइस फिक्स है तो करोड रूँगा राइटर को देदो यह वो पैन नहीं है यह पैन कैम है हाँ आपके सारी अक्टिविटीज को इस अच्छली कैप्चर करने के लिए इस डिस्टसमें नहीं यहां से ज्यादा हो गया सासे मेरी सासे नहीं पैन की तो फिर सारे लोगों को ऐसे पैन दियो हो क्या है तेकले बच्षे डिखे, वाच्षे, दिले फ़नेईर के अजैर में अबच्ण खारू दोल्प पेड़ी करना। सबस्क्रत के मुझांस के आप मंँद्या साद। आप रफ्रेम्स परफरेंट्टिक 좌म खूंग से हां। वह रर्मर만 मॉझा आ हुआ हाई तांक यू सो मच उस दिन तुम्हारे आने के बाद से मेरी डाड़ी बदल गए है इस एंकुरेजिंग मी, गुड ना मैं बाद में मिलता हूँ, यू गो ना मैं नहीं जाओगी, क्या कर लोगे मेरा कहना मानो नहीं मानोगी, तुम पुलीस वाले हो, इसलिए तुमसे डरू मेरे डाड़ी भी पुलीस में है जस गो आई सेड नो आई सेड गो आई सेड नो त्ये मैं उससे सिंदगी भर बात नहीं करूँगी सुन, एंट्री अगर रॉंग हुई न, तो उसका इफेक्ट भी रॉंग होता है पता नहीं वो पुलीस वाला कौन से ओपरेशन में है तू समझने की कोशिश करियाद डिरेक्टर होकर के लड़क्यों को ठपड मारते हैं क्या और नहीं तो किया वो कह रहे थे आप उसके साथ हीरो बनकर काम करें मेरे साथ अच्छी तो थी अला सुनो भी आंगी जी आप पागल हो गया आपके साथ काम करने के लिए एश्वर राय अनुश का शर्मा उस रेंज की हिरो इन को लाने की सोच रहा हो तो आप यह क्या एरे उनके भाण जए एक बात बताओं हाँ साथ में मिलके काम करते हैं जैसे मैं आप के साथ आप से मिलके बड़ी खोशी हुए अगर आप अपने मामा से मुझे मिला देते तो लैंडीलिंग की बात पक्की कर लेता मेरे सारे पार्टनर्स थायार है मेरे मामा इस वक्ट एंटर कौन है वे तु बड़े भाई यह हैं बैंकाक वोले बदरिनाथ जी नमस्कार और यह हैं इनके भांजे भुगनेश्वार यह हमारे पार्टनर्स और वो हैं रुद्रेश भाई क्या कि पार्टी में यह बड़े अच्छे मूड में थे नोटों को तो ऐसे कागस की तरह रहा रहे थे हैं जी बिल्कुल वहां के लोगों से सुना है कम से कम दस लाग तो उड़ा यह होगा याद रख यहां का नौकर रहे तू गैशियर नहीं जा के सबके लिए कौफी ले जलान हो रहा है लेकिन आप फिल्मत कीजे मैं इसे फिल्म के कैरक्टर की तरह ले लेता हूं आप कॉफी लेंगा टी येस बात करो तो हम लोग मुद्धे पर आते हैं बात कुछ नहीं है मेरे मामा जी सिंगापूर में एक सेवन स्टार होटेल बन वा रहे हैं तो ज़रा ल आपको कितने में परवड़े का आप बात करके तहे कर लीजे बस और किसमें इंतिजाम हो जाएगा बट आप लोगों का भरोसा करें बांजे ममा आफ्टर ओल बारासों पचास करोड इनके पास नहीं है तो पिर मैं यह डील नहीं कर सकता आइड डॉंट लाइक दिस फिपल आपको इन पर विश्वास नहीं है तो इने बुरा लगें फिर उसके बाद डील कैंसल हो जाएगी भाई साब आप इतना अपसेट क्यों हो रहा है यह बच्चा ऐसे एक्सपीरियंस नहीं है आप डॉक्यमेंट्स लाकर दे दीजिए डील सील कर देते हैं तो भांजे डॉक पर फैक दो के आपकी चाहिए अरे आप के राक्टर में उसा है क्यों यह क्या कर रहे हो तुम सारी कि सारी चाहिए राड़ी दिखोए नहीं तक जाओ पंदर क्या सर आपके इतनी बैज़ती डॉंट टेक टेंशन सा आगे बढ़ने के लिए थोड़ी बहुत बैज़ती पी सेनी पड़ती है दुनिया का कौन सा एक्टर है जिसके साथ यह सब नहीं हुआ है सार इधर दिखे यह क्या है सर मेरी जुबान पर तिल ही तिल है सार अगर श्राब दे दिया तो सरवनाश वजाएगा इन लों का लेकिन कि आकर हूँ अहीं सावादी हूँ गुट सर यह सार आपके पैरों पर गिरेंगे अच्छा आप जिस दिन स्टार बन जाएंगे उस दिन आप इन सब शैतनों को जूते से मारना नमस्कार कोफी बहुत ही अच्छी थी किसमें मैं नहीं किया था कैचे इन तक पहुंचाने वाला भी मैं ही हुँ सार उसका तुमें यह देंगे अब हांजे लेट्स मोव कोफी बनाने और सीव करने का दूल एक और मिल्के तो तीन हो जाएंगे हमारे बबलू की मौत के जिमिदार यह भरत है लेकिन आज के लिए भरत अपनी टीम के साथ अपने फादर के ट्रीटमेंट के बहाने बैंगलूर में रहकर अंडर कवर ऑपरेशन कर रहा है अरे वाह ये बताओ तुम्हें अपना सर फड़वाने के लिए और कोई पथर नहीं मिला क्या ये तो एक पावर हाउस है पावर हाउस इसको छूते ही समझो खत्म एक बार एक किलर मेरे पास आया था मुझसे बोला मुझे चिकेन बिरियानी चाहिए मैंने बना कर दिया बस रिवेंज वेंज के बारे में छोड़ो बस ये सोचो कि तुम लोग यहां से बाहर कैसे जाओगी अपने भाई के कातिल को मैं नहीं छोड़ूंगा पिर कह रहा हूं कि जिद मत करो तुमारा भाई तो चला गया लेकिन तुम तो हो रोने के लिए अगर तुम्हें कुछ हो तो फिर कौन रोएगा बकवास बंद कर तू जाके कॉफी लेकिया कूल बास कूल लो अभी बाती कर रहे थे और उनका पोन आगया हां भाई मेरा एक दुश्मन है पोलिस वाला जो इस वक्त बैंगलोर में है मैं वहीं पहुंच रहा हूं उसके बारे में डीटेल कलेक्ट क करो वह कौन है भाई फैक्स से तुम्हें फोटो मिल जाएगी ठीक है यह लोग गरमा गरम कॉफी पीओ और एकदम कूल हो जाओ ठीक है इस फोटो को फैक्स करो नंबर पीछे लिखा है तुम लोगों को समझाने से कोई फायदा नहीं वक्त जब बुरा आता है तो हुट प यह फिल्म आर्टिस्ट पुलिस ओफिसर बन गया है क्या मुझे गंद दिखा कर डराता है ना अब देखो कहानी में ट्विस्ट अरे आज कल कई पुलिस वालों ने फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया वह सब छोड़ो नार भाई का जब फोन आया था तो आम बलारी के में डिसकस नहीं कर रहे थे क्या इतना उतावला मत होनर सिम्मा वह कौन सा लैंड है उसका ओनर कौन है बिना जानकारी के अगर हमने उसमें हाठ डाला तो हमारा कुर्सी पाया हिलने लगेगा सुन रामू बलारी में कोई बैंकोंग बद्रीनात नाम का कोई मायनिंग माइनिंग और है जैसा कोई नहीं जुवी आइब खेंगर fact मभाई बहुत हुए О हाँ, ठीक हराम हो हेलो हे भिहंगी, मिनिस्टर को फोन दे यही समय सबक सिखाने का अब देखना मेरा कमाल, कैसे चकर चलाता हूँ हेलो, excuse me, matter क्या है बताएंगे जरा मिनिस्टर को फोन देना हा या नहीं देना यह फैसला मैं उसके बाद ही करूँगा बैंकर बदरिनात नाम कोई भी बेलारी में नहीं है पता है पता है तुझे पता है जो मेरे साथ यहां रहता है, वह वुशे में क्यों रहेगा डेकь मेरे गुस्यकाואर मत भड़का पकवास बंद कर और मिनिश्टर का फोन दे क्या बंद कर दूँ तुमसे नाराज होने के बाद मैं वापस क्यूं आई हूँ यही ना उस दिन तो तुम किसी सीक्रिट ऑपरेशन में थे यह मुझे नहीं पता था जोड़ा ना आज के टेंशन है तुमको फिर कोई ऑपरेशन चल रहा है क्या ड्यूटी छोड़कर तुम पुलीस वालों को तु हमेशा रॉंग टाइम पर ही क्यों इंट्री लेती है कि अपाँ मुझे वाँ झाल छुड होगा a फिम जो खौल. को आप इस नहीं है नहीं दो अपड़ा अपका चेहरा देखर सब पता चल जाता है इस वक्त आप टेंशन में जब आपने चाचा को फोन किया था तब उन्होंने भी पूछाता है किया आप टेंशन में पूछा था? हाह. याद नहीं आ रहा है? अरे भरव भर क्या हुआ? कुछ नहीं, बापा. क्या बात है? बताना. आपको बताूंगा तो आपका र्रिक्षिन होगा यह सोझकर श्वर् Совक्राइश मुझे बहुत रहा है मुझसे तेरा टिंशन देखानी जारा है, बात क्या है यह बता, मुझे कुछ नहीं होगा रुद्डरा मॉहमणा का आक्सिडेंट हो गया है क्या? इसलिए मैं नहीं बता रहा था कहां है वो? अरे यार , रुद्डरा, यह सब कैसे हो गया? क्या बॉला? यह ऐसे बोलेगा तो हमें कर से पता चलेगा ठीक से बॉलना यह नर्सिमा चल्दी से मास्क लगा नहीं तो मर जाएगा यह पापा आ चुके हैं ओके रड़ी कितनी अच्छी डील चल रही थी यह सब कैसे हो गया भाई नर्सिमा डील की बात अभी रहने दो पहले इसकी फैमिली को खबर पहुचा दो ठीक है सर आप दुनों लोगों को डॉक्टर ने बुलाया है हां आ रहे हैं चलो हां शुरू हो जाओ देखिए भाई हमसे जो बन पड़ा वह हमने कर दिया आगे सब कुछ आप उपर वाले के हाथ में नमस्कार जी नमस्ते कौन है यह यह रूत्रा मामा के बच्चे हैं हमारे पापा काशुषी आने के बाद वह आपसे मिलने के लिए आ रहे थे लेकिन आ कि ब्रेन डेमेज हो गया है और बॉड़ी कई जगर से फ्रैक्चर हो गई है तो वह एक जिन्दा लाश की तरह रहेंगे सांस लेने में भी तकलीफ है कि मैं मैं पुलिस हूं यह सुनते ही तेरा यह हाल हो गया और मैं है क्रिष्णा प्रसाजी का बेटा हूँ यह जान लेगा तो तेरा क्या हाल होगा उधर देख पापाजी ए रुद्रा मैं तुझ से दुबारा मिलूंगा तुझे देखूंगा इसकी उमीद छोड़ चुका था पापाजी इनके हाथ में चिठी है हाँ हाँ मैं जानता था आप मुझे देखने जरूर आएंगे मुझसे यह नरक की जिंदगी और नहीं जी जा रही है मेरी जिंदगी और यह मेरी जान आपकी दीवी भीक है और अब मौत भी भीक में आप ही दे दीजे पापा इनकी आकर इच्छा है ये काम आप अपने हाथों से कीजिए मुझे इनकी तकलीफ देखी नहीं जा रही है ये कैसी किस्मत है मेरी जिसे अपने हाथों से पाला पोसा आज उसे ही बेठा है इसके कानों में नारायन श्लोक पढ़ दो है ठीक है सुन ले अब यह नारायन श्लोक ए तुम म आपको मैं यहां आया हूँ पापाजी हो गया रत्रा तुम अपने कुल देव्ता को याद करो टारत वहादिर वहादिर। ख़लो निकल बाहर चलो यह क्या है नर्सिमा कब से इंतजार कर रहे हैं यह सीम लेवल का डॉक्टर है क्या हमें और कोई काम नहीं है क्या ज़रूरत हो कि तो बुला लेंगे हम चलते हैं इमोशनल मत हो यह टोपी वाजों में एक कम हो गया बस आप लोग का प्राफिट और बढ़ जाएगा खुशी मनाईए है है कल से मैंने भी ऊसे नहींद और पाता नीं वह वो किसखें कहा भड़क रहाओ ढलगा तो भी उससे कोई कम न offers दो अत्यार में अब कि अवय हुआ पूद wa n 필요 दो आप ऑनी जुबान से कह रभा दीजिये कि बहुत मैं आपके दर्द को समझ सकता हूँ लेकिन क्या करें जो होना था वो हो गया अब इतनी बड़ी जमीन का सौधा बाकी है करना तो पड़ेगा ही ना हिम्मत से काम लीजिए मैं जारा लैंड के काम से जा रहा हूं बाद में मिलता हूँ 70 mm का जादू भीहंगी जी नाम के आगे किरने लगाई सुनके अच्छा लगता है ठीक है इस पर लैंड के डॉक्यमेंट्स है वो लोग इसवक्त जारा गम में हैं रिलक्स होने के बाद दे देना ओके ओके ला और सुनिया है आपके लिए गुड नियूस है वो क्या है हमारे में आप हीरो तो है मन महोग रामिया आपकी हीरो इन फिक्स होगी तुम सही बोला रहा हंडिट पसंट भी हंगी जी उसने अपनी फिल्म के लिए तीन फिल्में छोड़ दी तेरा मेरा मिलन होगा क्या बात है बेटा भरत आज कल तुम्हारे पास मेरे लिए समय नहीं कहीं कोई टेंशन चल रही है क्या पुलिस की नौकरी कर रहा है तो जाहिर सी बाते टेंशन तो होगी ना पुलिस हमारा भारत तो ML है ना हां भारत तो ML ही है लेकिन इसका ससूर पूरिस में है ससूर मतलब कौन क्या मैं उन्हें जानता हूं आप जल्दी जान जाओगे भाई साब चाहो तो भारत से ही पूछ लो पहारत ए भारत कौन है वो लड़की मुझे नहीं दिखाओगे कोई नहीं पापाजी देखो जूट मत बोलो मुझे मेरी बहु को देखना है उसे लेकर आओ ठीक है पापा ए शिवा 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 ए शिवा माना आपके जुबान फिसलती रहती है लेकिन आपने जिंदीगी में प तुम्हारे सिर पर सहरा बंधा देखेंगे तुम्हारा और मेरा डिपार्टमेंट अलग हो चुका है अब क्यों आए हो यहां परेनिती से मैं अकेले में कुछ परस्नल बात करना चाहता हूं यहां परस्नल कुछ नहीं चलता सब खुलम खुला है क्या कहना है बोलो ओके पर परेनिती के दो इसे यहां से चला जाए मैं यहीं से शादी करना चाहती हूं आप नहीं कहा था ना डाडी कि आपको किसी और से पता चलने से बहतर है कि हम दोनों ही आपको यह बात बताएं लेकिन इस लड़के यह इसे खुद पर बहुत कमंध है परिमांदर आफिसस ऐसे नहीं होते हैं इनको खुश करने के लिए थोड़ी तरफदारी करनी पड़ती है पर इकपर शादी हो जाए फिर तो मेरी ही चलेगी आइडिया तो बहुत अच्छा है लेकिन शादी के बाद मिस फायर हो गया तो घर में हमेशा मिसस ही फायर करती है डैडी ओके तेरी लड़की को तुम पसंदो इसलिए मुझे मन्जूर है बड़ उससे पहले मुझे तुमारे फैमली से मिलना है वो भी मुझे पसंद आने चाहिए अगर नहीं आ तो सर सभी लोग पसंद आएंगे लेकिन क्या लेकिन देखा बात चुरू होता ही प्राब्लम मेरे लिए नहीं है सर मेरे पापा के लिए मतलब सर मैं पुलिस वाला हूं लेकिन पापा मुझे एमेले समझते हैं इसलिए आपको भी सारा मैनेज करना पड़ेगा कैसे कैसे क्रिम यह मेरे फूपा है चक्रबानी मैंने आपसे कहा था ना यहीं है क्या वो नमस्कार जी यह तो हमसे ऐसे बात कर रहे हैं जैसे हमें बर्सों से जानते हूं इस शुभकारी की शुरुवात तो तुम्हें ही करनी है हां मुबात तो सही है अचा एक बात बताओ हम इस वक्त ना सेमली को हिला रखा है पॉलेटिक्स के धोनी है यह वो क्रिकेट फिल्ड में और यह विधान सवा में इन्हें देखकर पूरा युवावर्ड पॉलेटिक्स में आने के लिए पूरी तरह बेताब है लगता है इसका माइंड ही विक नहीं इसकी आखें भी विक हैं सच में मै सेमली ने OCDI प्रोब्लम है सच कह रहा हूं मैं यूद का राज आने के बाद ही देश का उधार होगा है चोटी देखा उन्होंने मुझे आंक मारा तुम्हें मारा क्या मुझे लगा मुझको नहीं मुझे मारा ठेक है समदी जी जल से जल अच्छा मुहरत निकाल कर हमें बता दिजेगा मैं जरा हिमाले जाकर आना चाहता हूं हिमाले क्यों रजनी कान जी के गुरु तो वहां रहते हैं आपके भी गुरु वही रहते हैं क्या सिर्फ गुरु ही नहीं भगवान भाई साब भाई डॉक्टर राज कुमार जी की शूटिंग आजकल वहीं चल रही है शादी का पहला निमंत्रन कार्ड मैं उन्हें ही देना चाहता हूं जी हाँ हिमाले में ही उनका लंबा शूटिंग शिडियूल है यह सोच रहे हैं कि वो अब भी जिन्दा है यह क्या पूरी राज जी की जनता यहीं सोचती है संधी जी आपकी सोच में डूब है कुछ नहीं जल्द से जल्द अच्छा मूरत निकाल कर बताता हूं अच्छा आप चलता हूं नमस्ते अरे खुश रो बेटा सधा खुश रो आप मेरे हमेले दमाद ठीक से खयाल रखना है खयाल रखुगा अरे बाइया क्या है बोलो इस रिष्टे को मना करो दो बैया क्या कह रही हो लड़की तो सुशील और सुशील है लेकिन उसके पिताजी ठीक नहीं है बाद बाद पर आख मारते हैं अरे सुनो उन्हें OCD नाम क्या है देखा कैसे मैंनेज किया मेंने क्या हूं हूं है अब इस टाप इस टाप अब है गारी क्यों रोकी वे जरा बैंगलूर तक जाना था गारी तेरे बाप की है क्या है बड़े भाई उस पुलीसिये से मिलने के लिए मैं खुद बैंगलूर आ रहा हूं नरसे मां से कहो कोई गेस्ट हाउस बुक कर ले भारत तेरे फूफा तो पागल हैं मुझे भी पागल बना देंगे सर जरा आराम से बात कीजिए लेकिन क्यूं सारी दुनिया कह रही है कि तेरे पिता जी का देहां थो गया सर हमारी बात तो सुनिए सुनने के लिए कुछ नहीं बचा है सब कुछ समझ गया हूं मैं पोलिस मैं खोद यहां रिटा तोड़ने आया हूं देखिए सर वो कौन है क्या ही यह जाने बिना आप गलत शब्दों का इस्तेमाल कर रहें इसलिए मुझे भी आपकी बेटी से शादी नहीं करनी है भारत इन्हें सच्चा ही नहीं मालूम है इसलिए एसी बातें कर रहें कम से कम तू तो समझदारी से काम ले देखिए सर हमें आपको कुछ बताना है क्या बताना है भारत क्या हुआ बिटा कोई टेंशन है क्या संधी जी क्या हुआ मैं आपसे बात करने के लिए आया हूं कहीं है ना अमेरिका में जो आपके भाई रहते हैं न सत्या उन्हें आने में थोड़ा वक्त लग जाएगा इसलिए शादी की तारीक आगे बढ़ानी है इस आपके लड़के ने कहा है यह क्या भारत मुरत इसलिए निकाला जाता है ताकि जीवन सुखी रहें आशिर्वाद देने वा आये खाना खाते हैं भरत तुम एक एफिशियंट और ब्रेव आफिसर तो हो यह मैं जानता हूं लेकिन तुम इतने अच्छे इंसान हो यह पता नहीं था एक इंसान को भजाने के लिए पूरी फैमिली स्ट्रगल कर रही है मतलब इस घर में अगर मेरी बेटी आती है तो व परसनल बातें करने नहीं आया मैं वह कमीना पुलिस आफिसर कहां है यह बताओ एकर करने की जरुरत नहीं है वो काम हर हाल में हो करी रहेगा एक खास बात बतानी थी एक सुपर लैंड की डीलिंग आई है थाई सो एकर लैंड है वेलारी में एक एकड का दस करोड देंगे सब भी नहीं मिलेगा सामने वाले को पैसो की जरुरत है इसलिए पांच करोड पर एकर्ड के हिसाब से देने को तैयार हो गया है अगर आप अहां कर दें तो हम लोग डिलिंग कंप्लीट कर दें है आप दस पसंद कमिशन दे देंगे होई ही बहुत होगा सारे पेपर्स क्ल अब ही पता चल जाएगा पता ने क्या पता चल जाएगा जब से यह डील फिक्स हुई है तब से बस मीटिंग हो रही है शूटिंग तो हो इनी रही है हलो भरत रामू फरार हो गया इस Truly । ओकाघा बता ना क्या है अरे तुम लोगोंगों को इसकी बाते supporting क्यों करता है तुह यह मेरे मामा से ख्लोज हो जाया इसलिए मैं इसे अपने साथ दिनर पर तब इसने वहां पर मेरे मामा की गल्फरेंट को बुरी नेजर से देखा और जब मेरे मामा वहां पर नहीं थे तो इसने रेप अटेंप्ट किया मामी बहुत ही स्मार्ट है कराटे कुंफु सब जानती है चार खीच कर लगया और गले में जो मशिन ती उसे निकाल कर फैग दिया अगर यह बात मेरे मामा को पता चल गई ना तो यह डील कैंसल है मुह बंद करके खड़ा राएगा तो तेरे लिए ठीक रहेगा नहीं तो मैं तेरा गर्दन काट के चील कवह को खिला दूगा संझा शान्त हो जाए सर जस्कूल टाउन ठीक है ठीक है देखो बेटा डॉकिमेंट्स हमें जल्दी दे देते तो लॉयर को देकर लीगल उपीन लेकर डील कंप्लीट कर देते हैं वो जब आपके पार्टनर का दिहांत हो गया था आप सब अपसेट थे इसलिए मैंने विहांगीजी के हाथ में दे दिया है किदर है डॉकिमेंट्स डॉकुमेंट्स तो दे दिया है सार लेकिन कहां रखे है ठीक से याद कर तो येठक की आपको अल्री दो बार हार्ट अट चुका है बगवाल नक करे आपको तीसरा हार्ट अटक क्योंकि वो जानलिवा हो सकता है बस डॉक्यमेंट्स ना फिर मंगवा लूंगा नो प्रोब्लम जरा सा टाइम लगेगा बस ठीक है एक बार लैंड दिखा देते तो अच्छा रहत बस इतनी सी बार तो कला जाईए आजांगा क्या भी हंगी जी आप हमारी हीरो है ना आपको कोई भी किसी के सामने थपड मारता है यह सब मुझसे बरदाश्ट नहीं होता है मैं इस डील को कैंसल करता हूं ने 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 ऐस दो मत करूं सिर्फ यह बताओ वो कमीना रुद् नाश कर देगी अहां पक्का वहाब रहे पापा हम इसी तरह लेट करते रहना तो वह जमीन हाथ से निकल जाएगी और दूसरों के हांतों में चली जाएगी सच कह रहा हूं तुझे मान गया मेरे बिटे मैं समझता था तुझे सिफ लड़कियों में ही इंट्रेस्ट है ले पापा जी वो बड़े भाई गोड़ा जी है ना बड़ा भाई गोड़ा अरे वही जो मुंबई वालों के साथ मिलकर गलत धंदे किया करता था ना वही जिसे आपने बुला कर एक बास चिताओं नहीं दी थी क्या हुआ जी वो हाट अटक से चल बसे हैं ओ ओ ओ शीव शीव जरा सभी उपर नीचे हो जाता तो यह जान लेवा हो सकता था पापा जी आप यहां आराम से बैठी बॉड़ी वॉर्ड में है या फिर मौचरी में शिप्ट की हुआ यह मैं देख कर आता हूं पापा जी आप फिक्र बिलकुन मत कीजिए हम लोग यहां है ना हाई हाई लड़की ने क्या कर बुला लिया तुम हिलाते वे चल दिये ना मुराद है आपको बड़े डॉक्टर बुला रहे हैं यहां बैठ जाए यहां डॉक्टर को अगर आने में लेट हुआ ना तो कहीं जाए गर नहीं मेरे आने तक यहीं इंतिजार दिजी ओके ना तुम हो क्या सर आप इतने घब रहे हुए क्यों है रुद्र की मौत याद आ गई उसे भी बड़े डॉक्टर ने बुलाया था जब तक डॉक्टर आते उससे पहले ही वो टपा गया था तो आप भी उसी तरह मरेंगे इसा सोच रहेंगे बिलकुल करेक्ट गेस किया है क्यो लेकिन तुमरने से पहले ही भगवान से मिलेगा क्योंकि तेरी मौत उसी भगवान के हाथ हो से होनी है देखना चाहता है उस भगवान को तो देख भगवान दिखा रहा है या मौत दिखा रहा है मुझे अरे ये क्या हो गया कैसे अच्छानक निकल लिये ये बड़े भाई की फैमिली रोव मत तुम्हारे पिता देउता जैसे इंसान दे अब बाबा तुम बैट जा वो आनई वाली है तू भी ना इस गुंगे को भी समझाना बहुत मुश्किल है अरे रुक जाते तो वो अब भरत इस रियालिटी शो में कैरेक्टर एक्या करके मर क्यों रहे हैं इस शो का कॉंसेट माफिया पर है इसलिए वालेंस ज्यादा है सुनो क्या देख लिया क्या यह यह भी चले गए आपने तो कहा था यह नाक और मुझे खून की उल्टी करके मरेगा क्लीन कर दिया भाई वैक्यूम क्लीनर से पार्फेक्ट करेक्ट बोला मैं तो इंतिजार कर रहा था कि कब मेरे हीरो में पावर आचाए लेकिन अब पता चला तुम तो पहले सी पावर फूर मैं भी आता हूं उनकी मौत कैसे हुई किसने फूलों का हार चड़ाया उन पर इस बारे में ज्यादा मत सूचना वो न तुम्हें भारी पड़ेगा क्या क्या ट्रामा करना पड़ रहा है बाई इस दो करोड रूपए के लिए जाहे कुछ भी कर ले गेंडे तु वेर स्वामी का आशिरवाद रवी चंदरन का सपोर्ट सब मेरे साथ है और उसकी टीम मुझे ही इंकरेंस कर रही है प्राइस बनी मेरा फिक्स है समझ गया मोटू तुमारे मामा डेड बॉडी से भी बात करना जानते है क्या शायद नारेंच लोक पड़ रहे होंगे तु अभी तक सांस रोखने की एक्टिंग कर रहा है मैं जानता हूँ ज्यादा सांस मत रोख परना बम की तरह फट जाएगा हाँ बार में जा गेंडे नरसी मा जी जब से आपने इस डील में हाँ टाला है तब से एक एक करके सारे पार्टनर्स भगवान को प्यारे होते जा रहे हैं पता नहीं क्यों मुझे देखो जो होनी है उसे बदा कौन रोख सकता है सुनो शाम को मामा जी को भेजो डील पक्की करके खतम करते हैं हम बात समझ में आ गई न किसी भी तरह से इस डील को कैंसल करना है तभी परदे के पीछे बैठा हुआ लैंड माफिया सामने आएगा सो लैंड माफिया के टाइटल को जस्टिफिकेशन मिलेगा हम कंटेंट और कॉंसेट तुम्हारा इंवल्मेंट परफॉमेंस हंड्रेट परसेंट हमारा डील हो गया अच्छा इस कॉंसेप्ट में मेरा भी एक सेट अप होना चाहिए राइट काजल काजल रही आई आड़े नमस्ते आ जी यह मेरे मामा की लोकल वाइफ मेरे मामा जहां कहीं बम बीवी रखते सवी नीं काजल मामा क्या Χो का चैन काजान हो इस हसीन काजल को शॉर्ट अंड स्वीट में अद्रा कहते हैं लोकल मामी के लिए जूस लाओ आप सब लोग स्ट्रॉंग पी रहे हैं तो मुझे सॉफ्ट क्यों पिला रहे हो मैं भी स्ट्रॉंग ले लेती थोड़ा सोड़ा तो मिला लेती बहुत स्ट्रॉंग है जाने मन आप से भी जल्दा स्ट्रॉंग है क्या भारत तुम्हें मेरे लिए तो स्मेल ही काफी है हमेशा पार्टी ऐसी होनी चाहिए अब मुद्दे पर आते हैं हम चल से चल इस डील को फाइनल कर लेते हैं पांच मिनाट के अंधेरे में सौंदर यससरे आम लुट गया अधा क्या हुआ अधा क्या हुआ अधा क्या हुआ जब नहीं काड़ी को गराज में लेड़ा कर उसके पूर्जे पूर्जे खोल देते हैं वैसे मिरसाथ हो गया इसका मतलब मेरे मामा कुछ नहीं कर सकते और मेरे मामा ऐसे सिच्वेशन में मेरे इजएत की बाट क्यों लगा रहा है चुपो जाना आपको कुछ नहीं मौलूम सच्चा ही जानी है मुझको चेक करने के बाद ही पता चलेगा कि स्वीट किसने खाया है आद आज चुपो जाब न घाया मेरे तुम लोगों से दोस्ती भी ख़त्म और यह डिल भी कैंसल नहीं इतनी सी बात के लिए डील कैंसल मत की के इतनी सी बात का सुबद रहा से सुर्भ नखा बन गई मेरी यॅदा इस को रहा है चोटी सी बात कईये प्लीज गे बिलीज बेकर मेरे मामा ने कहा था कि वो खोदीस फ्लिम को प्रोडूस करेंगे अब आप मेरे मामा का सपोर्ट कर रहे हो ऐसा चरो ओवर एक करो जाओंगा इससे इसे देखकर तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई कुटा भी नहीं भॉकेगा इसे मैं छूँँगा मेरे मामा को दॉश दे रहे हो मेरे मामा ने एक बार कई दिया तो बात ख़ता है वियांगी बसकर मैं क्या चीज हूं तुझ जानता है बस एक फोन करने की देरी है नायक और नायक के भाई दौर कर चलेंगे मेरा मामा भी टाइगर है रूम नंबर 203 गाड़ी में हो या पैदल हो डे में हो या नाइट में हो सिंगल आओ या फिर पूरी फॉज के साथ आओ सुपर मेरे भांजे आजब मेरे दिल की रानी कल मेरे साथ चल मेरे साथ बजबेट रहे है ठीक है बईया शिवा भाई साब ने क्या अब तक शूटिंग खत्म नहीं हुई है भाई ने कहा जैसे खत्म होगी मैं घर आकर वच्चों को आशिरवात दूगा वो तो सच मुछ हमा आशिरवात सदेव रहता है अचा सुनों शादी की दूसरे ही दिन हमें गरीबों को खाने के साथ साथ कपड़े भी बाटने है यह याद रखना अच्छी बात है पापा बया संदी जी आए जी कहना था हाल का डेकोरेशन और कुकिंग का ओर्डर मैंने दे दिया है और इसकी बेटा है इसकी शादी का सारा खर्चा हम उठाएंगे आप क्यूं यह शादी ऐसी होनी चाहिए कि मिसाल बने है अब अब आप अपने फादर से मिल सकते हैं आप कैसे हैं पापजी भारत मुझे क्या हुआ था ज्यादा खुशी होनी की वज़े से बस आपका बीपी हाई हो गया था इसलिए चक्कर आ गिया भारत मैं मरने से नहीं डरता हूं बेटा लेकिन बचपन से ही मैं अपनों के सुख से वंचित रहा जनता जनता के लिए ही इसलिए मैं तुम्हें खेलाने जुलाने के मौकों को भी कमा बेटा और आज ये सारी खुशिया देखकर मैं और जीना चाहता हूं अपने पोते पोतियों को अपनी गोद में लेकर उनके साथ में खेलना चाहता हूं उनके मुझ से दादा सुदना चाहता हूं उन्हें पूरा होगा ना बेटा पूरा होगा आपका सपना जरूर पूरा होगा आपको कुछ नहीं होगा तब पूरा होगा भारत की फोटो कृष्णा प्रसाद इसका मतलब यह है कि यह कृष्णा का बेटा है उतना ही नहीं उसके पिता के साथ घदारी करने वाले सभी पार्टनर्स को मार दिया है उसने अब तुह ही बचा है और वह तुझे भी मारेगा वही भारत आई पीएस यह तो कृष्णा प्रसाद है और यह तो लेंड डिलर भूवनेश्वर है यह है कहा है इस वात यह भूवनेश्वर है यह पोलिस ऑफिसर भारत है कृष्ण प्रसाद का बेटा इसकी फोटो भेजी थी देखाने तुमने तुमने जो फैक्स बेजा था वो यह नहीं था नायक कूल बास मैंने ही तुमारी मौत को कुस दिरों तक और टालने के लिए एक दूसरा फोटो भेज दिया था चुप अब तु जिन्दा नहीं बचेगा कूल बास कूल ए नरसिमा वो पुलिस ऑफिसर भारत तेरे पास क्यों आया था अरे भाई मुझे क्या पता कि वो पुलिस ऑफिसर आ रहा है लैंड डिलिंग के चक्कर में वो मेरे पास आया था मामला करोडों का था इसलिए हम लालच में आ गए हमें क्या पता कि वो हमारे साथ खेल खेल रहा है नायक मुझे इसी वक्त बिहंगी और बैंकॉक बद्रिना दोनों चाहिए चिंता करने की ज़रूत नहीं है सारा मामला सेट कर दूँगा हाई गाइस क्या चल रहा है यहाँ पर बिहंगी ओ बिहंगी किड्म के साथ कहा गया था लोकेशन देखने गया था लोकेशन है वो डिरेक् यहाँ अफकोर्स ही में कि अ मूवी यहाँ इसमें भी शक है क्या कैसे कैसे लोग हीरो बन जाते हैं बिड़ा किसी टेलेंट और स्पीवीट के आयां दे हीरो यहाँ एक और बात बता हूं इस हीरो के साथ जो हीरो ही रहना वो राम्या है यार प्रोडूसर को नहीं पता है कोन के एंट्री हो गए यह है यह ओने कॉन गोखरा है ओहो तू है क्या सिंगवाला भाई तू कोई माफिया लीडर है क्या मैं तुझे बुलाया था ना क्यों नहीं आया मुझ से डर गया क्या हो कहा है कौन तेरा भांजा भुवनेश्वर है डील क्रैंसल होने के बाद उसस तुरां बालेगा तुरांकशा से के इंसान है के देवता है मेरे मरने के बाद मेरी फैमिली को कौन देखेगा मुझे पता है तो डॉन नहीं है तु सिर्फ डॉन का क्रेक्टर कर रहा है don का क्रेक्टर؟ तुझे यह भी नहीं पता क्या, ठीज जाने दे, यह तो पता है के यह रियलेटी शो है, रियलेटी शो है, रियलेटी शो है, यह भी नहीं पता तुझे, तु पागल है क्या, अबे, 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 अ यह प्लिद सर में इस पाइगल के साथ काम नहीं कर सकता सर आपको मेरे पफरमेंस पसंद ते सी लिए आपके पिछे बठक रहाता था लेकिन आपने ही बठकूँगा सर बखवान के लिए इन लोगों को बाहर निका लिए सबाहर निकालिये सर यह किस्से बात कर रहा है तु त को नहीं जानता हमारे प्रोग्राम क्रियेटर को नहीं जानता है ना मतलब रवी चंद्रन इस पैन के अंदर है रवी चंद्रन इस पैन में नहीं है यह पैन कैमेरा है रवी चंद्रन स्टूडियो में बैठकर यहां का सिच्विशन देख रहे हैं इन गदों को टॉप एंगल पक्का पुलिस ट्रैप उस फिल्म के हीरो आप ही है मन महोग स्टार रामिया फिक्स हो गई है वो भरत चटानों को निचोड़कर पानी निकालता है और तुम्हें लगता है कि तुम उसे खत्म कर सकते हो हाँ कूल बॉस कूल अब किसी भी वक्त वो यहां पर लैंड हो सकता है अगर मेरा गेस करेक्ष्ट है तो अब तक एक साउंड आजाना चाहिए था नायच, लोगत दीए वह बुआ हुआ है जा को तो बांदे नाथ है कमिशनर कोबब्स वर्न वर्ण उष्ट वर्न वर्ण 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 क्यों एक्टिंग कर रहा है अरे तुम कहा जा रहे हो भाई जाना दो मुझे आ डॉंट लाइक दिस रियालेटी शो नहीं तो क्या करूं यहां कोई एक्टिंग करो यहां तो पर्फार्म करो यहां तो किसी को कुछ दो नहीं तू भी ओवर्ट कर रहा है अरे ओगदे चेहरे पर वर्ल्ड मैप बन गया फिर भी तेरी समझ में निया यह कोई रियलेटी शो नहीं है वो रियल डॉन है वो रियल पुलिस है और रियल फाइरिंग हो रही है बहुत अच्छे से उसने तेरा यूज किया यूज करना इसी को कहते हैं क्या देखते जाओ स अब किया से बलाता हो शहाद कि थर्णी शोड़कर रख़ूंगा यॡ़ा हजै निइन अब देंजरा भारत, उसे बिल्कुल मच छोड़ना, किल हीम। तासा सेल रहें पीसा, सेल रहें पीसा, सेल रहें पीसा। अरे हमारा वक्त ख्राल है, मैं तो पैसें के लालच में आकर यह सब कर रहा हूं, तू किस लालच में कर रहा था रहें, हीरो बनने की खुझली, हीरो बनेगा, अब तेरी तो देखने में चिंपांजी लगता है, तेरा पेट बिल्कुल कद्दू की तरह है, टोटल कहूं तो पानी की टंकी की तरह है, तू हीरो बनने चला है, अब तेरा वर्क ओवर पैक अप होने वाला है, जाए यहां से तू माइकल, विशाल, प्रसाद, वाली माइकल, वाली माइकल, विवर अुर, विजप उप Ca भारत मुझे छोड़ दे मुझे कुछ मत कर सिर्फ एक मौका दे दे मैं कभी नजर नहीं आऊंगा प्लीज मौका देने के लिए मैं कोई फिल्म का टारेटर या प्रोडियोसर नहीं हो पुलेस प्लीज मुझे माफ कर दे मैं तेरे पैर पकड़ता हूँ उपर जाने का टिकेट तो कन्फम हो गया है लेकिन उपर भेजने वाला है कृष्णा प्रसाद भारत प्लीज मेरी जानबक्ष दो एक बार बुलेट निकल जाती है तो फिर लॉट कराने का सवाल ही नहीं होता अच्छा सुनो नायक बज़ कर निकल गया है वो एनी टाइम किसी पर भी और कहीं भी अटेक कर सकता है यह लीजे पापाँ टाइम हो गया भापा खत्म कर दीजिए रावन को निशाना चूकना नहीं चाहिए पापा राम नाम सत्य है दादा जी दादा जी क्या है बच्चों हमें वो बतान ठालाती हो ना अभी देता हूँ पापाजी में यहा लुड़ा पापाँ पापाजी आगा पापाणी आगा ने साहिए उन्होंने जोट की नई दुनिया क्यों बनाई भरत मुझे जिन्दा रखने के लिए ना मेरी खुशियों के लिए ना तो फिर बेटा तुम गुनेकार की तरह सर जुका कर मेरे सामने क्यों खड़े हो मैं बाप होकर भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर पाया लेकिन तुमने तो एक अद्बुद दुनिया ही खड़ी कर दी मेरी खातिर तुमने कितनी तकलीफे जीनी लेकिन मैंने मैंने तुम्हें क्या दिया है बेटा जनुन दिया है पापा माना के मैंने जूट की दुनिया खड़ी की, लेकिन मुझे इस दुनिया में लाने वाले आप ही है ना पापा? जन्म दाता को, जब संतान थोड़ा प्यार देता है, तो कहते हैं बहुत है, लेकिन बेटा, साथ चन्मों से भी बढ़कर तुमने मुझे प्यार दिया है, मुझे सब कुछ मिल गया, मुझे अब और कुछ नहीं चाहिए, पापाजी, पापाजी, क्यों घबरा रहे हो तुम बेटा, मुझे कुछ नहीं होगा, तुम्हारे जैसी उलाद से दूर करने के लिए भगवान भी सौ बार सोचेंगे, मेरे बच्चे, अगर मैं मर गया, तो तुम्हारा ही बेटा बन कर मैं दुबारा जनम लूगा, और फिर तेरे ऐसानों का हाई और सोचेंगे अ गुम्हारे बेटार तेरे को eccentricर का ही बेटा प्रींग मर लूगान .